ओके, सो आज की क्लास में हम कंटिन्यू करेंगे हमारा कंपनीज एक्ट और आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे सेक्शन 8 कंपनी से। तीन टॉपिक हम लोग करेंगे। सबसे पहले हम लोग सेक्शन 8 कंपनी करेंगे, उसके बाद हम लोग डोरमेंट कंपनी करेंगे, उसके बाद हम लोग निधि कंपनी करेंगे। After doing this three topic we will start with the next topic that is incorporation of company. ठीक है, तो सेक्शन 8 कंपनी में आ जाओ। सबसे पहला क्वेश्चन है सेक्शन 8 कंपनी क्या होती है? कुछ नहीं, ये चैरिटी करने वाली कंपनी होती है। चैरिटी, अगर आपको चैरिटी करना है, आपको एनजीओ खोलना है, NGO, NGO non government organisation, जिसको हम एनपीओ भी बोलते हैं, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। अगर आपको एनजीओ खोलना है, आपको चैरिटी करनी है, तो उस केस में आपको कंपनी बना के अगर चैरिटी करनी है तो you can start a section 8 company. मतलब आप कंपनी बनाना चाहते हो बट धंधा करने के लिए नहीं, रेदर टू do charity. आपको चैरिटी करना है, डोनेशन करना है, लोगों का भला करना है, अ, पेड़ पौधे लगाने हैं, एनवायरनमेंट का भला करना है, आपको कुछ चैरिटी करना है। आप पैसे कमाने के लिए कंपनी नहीं बना रहे हो। देखो नॉर्मली हर कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? पैसे कमाना। हम कोई धंधा चालू करते हैं तो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है किसी भी धंधे में? किसी भी धंधे में हमारा मेन ऑब्जेक्टिव होता है पैसे कमाने का, राइट? कि हमें प्रॉफिट चाहिए, हमें क्या कमाना है, हमें प्रॉफिट बनाना है, हमें प्रॉफिट कमाना है। तो ये किसी भी नॉर्मल बिजनेस का ऑब्जेक्टिव होता है। बट अगर आपको चैरिटी करना, आपको एनजीओ खोलना है, वो भी कंपनी बना करके, कंपनी बना करके आपको चैरिटी करना है, तो उस, उस कंपनी को बोला जाता है सेक्शन 8 कंपनी। अब मैम इस कंपनी को सेक्शन 8 क्यों बोला जाता है? क्योंकि आपको पता है कंपनीज एक्ट में अलग अलग सेक्शन है, 1 2 3 4 5 6 7 8। अब मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको एक नॉर्मल कंपनी बनानी है तो आपको सेक्शन 7 में प्रोसीजर दिया हुआ है कि सेक्शन 7 में लिखा हुआ है कि एक नॉर्मल कंपनी अगर आपको इनकॉर्पोरेट करनी है तो कैसे करोगे। सेक्शन 7 में लिखा हुआ है कि अगर आपको कोई नॉर्मल कंपनी इनकॉर्पोरेट करनी है तो कैसे करोगे। और वहीं सेक्शन 8 में लिखा हुआ है कि अगर आपको, अ, कि अगर आपको एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन बनानी है, एक चैरिटी वाली कंपनी बनानी है, प्रॉफिट नहीं कमाना है, चैरिटी करने के लिए कंपनी बनानी है, तो आपको कैसे लाइसेंस लेना पड़ेगा, कैसे आप इनकॉर्पोरेट करोगे, उसका प्रोसेस दिया हुआ है सेक्शन 8 में। और इसीलिए ये एनजीओ वाली कंपनी को सेक्शन 8 कंपनी बोला जाता है। क्यों सेक्शन 8 कंपनी बोला जाता है? क्योंकि आपको सेक्शन 8 कंपनी बनाने के लिए, यानी आपको नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए, एक चैरिटी करने वाली कंपनी बनाने के लिए सेक्शन 8 के तहत इनकॉर्पोरेट करना पड़ता है।
सेक्शन 8 के तहत आपको गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ता है, इसीलिए इस कंपनी को बोला जाता है सेक्शन 8 कंपनी। समझ में आया? तो हम इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस पढ़ेंगे। पता है आपको सेक्शन 8 कंपनी नहीं बनाना है, नॉन सेक्शन 8 कंपनी बनाना है, ना नॉर्मल कंपनी बनाना है, तो कैसे बनाओगे? प्रोसेस लिखा हुआ है सेक्शन 7 में। बट हाँ, अगर आपको एनजीओ वाली कंपनी बनानी है तो कैसे बनाओगे? सिर्फ उसी के लिए प्रोसेस लिखा हुआ है सेक्शन 8 में। तो this, this section 8 is specially for making NGO, for making charity वाली कंपनी। तो अगर आपको चैरिटी करने के लिए कंपनी बनाना है, जिस प्रॉफिट करने के लिए कंपनी नहीं बनाना है, तो उस केस में ना आप ऐसे ही नहीं बना सकते, क्योंकि उसमें ना बहुत झोल हो सकता है। मान के चलो आप बोल रहे हो मेरे को चैरिटी करना है, आप कंपनी बना रहे हो और कंपनी बना करके ना चैरिटी कर रहे हो ना धंधा कर रहे हो, पैसों की हेरफेर कर रहे हो, तो इसीलिए इसमें ना बहुत रिस्क होता है, मतलब लोग फ्रॉड करते हैं चैरिटी के नाम पे। तो इसीलिए आपको सेक्शन 8 कंपनी बनाने के लिए, यानी चैरिटी वाली कंपनी बनाने के लिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ता है। बिना सेंट्रल गवर्नमेंट से लाइसेंस लिए आप कंपनी बना करके चैरिटी नहीं कर सकते। तो अगर आपको एनजीओ बनाना है कंपनी, कंपनी के फॉर्म में, तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ता है। समझ में आया? सेंट्रल गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ता है और वो लाइसेंस कैसे लेंगे उसका प्रोसेस लिखा हुआ है सेक्शन 8 में। That is why this kind of companies are known as section 8 companies. अब आपको एक बेसिक आइडिया हो गया है कि सेक्शन 8 कंपनी क्या होती है। कुछ नहीं, अगर आपको कंपनी बनाना है not for profit making, profit नहीं कमाना है आपको, कमाने के लिए आप कंपनी नहीं बना रहे हो, चैरिटी करने के लिए आप कंपनी बना रहे हो, तो उस केस में आप सेक्शन 8 कंपनी बनाते हो। अब मैं आपको दो तीन और इंपॉर्टेंट बात बता देती हूँ, उसके बाद मैं आपको बुक का रीडिंग कराऊंगी। देखो, सेक्शन 8 कंपनी अगर आपको बनाना है तो उसके लिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ता है एप्लीकेशन देके। आप एप्लीकेशन देंगे गवर्नमेंट को, बोलेंगे गवर्नमेंट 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 देखो देखो मैं सारी कंडीशन फुलफिल कर रहा हूँ, प्लीज मेरे को लाइसेंस दे दो सेक्शन 8 कंपनी का। तो सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी ऐसे कैसे, ऐसे कैसे लाइसेंस दे दूं, पहले आप वादा करो, वादा करो, ऐसे कैसे अपनी बेटी का हाथ दे दे आपके हाथ में, पहले आप वादा करो। क्या? पहला कि आप चैरिटी करोगे, यानी कोई सोशल वेलफेयर का काम करोगे, या तो you will work for the promotion of environment, art, culture, education, health, right, etcetera, donation, charity, मतलब ये सब सोशल वेलफेयर वाली चीज़ें हो गई ना कि हम एजुकेशन प्रमोट करेंगे, लोगों को फ्री में एजुकेशन बांटेंगे, एनवायरनमेंट को प्रमोट करेंगे, पेड़ पौधे वगैरह लगाएंगे, प्रॉफिट नहीं कमाना है हमें, कुछ ना कुछ देश का भला करना है, लोगों का, समाज का, एनवायरनमेंट का भला करना है। तो पहला तुमको ये प्रॉमिस देना पड़ेगा कि हम पक्का से पक्का से धंधा नहीं करेंगे, हम किसी ना किसी इन पर्पस के लिए एक्ट करेंगे, promotion of art, culture, education, environment, health etcetera. दूसरा, आपका जो प्रॉफिट है वो आप शेयर होल्डर्स को नहीं दोगे, नहीं दोगे, नहीं दोगे। आपका जो प्रॉफिट है वो आप शेयर होल्डर्स को नहीं दोगे। क्यों? क्योंकि अब आप बोलो मैम प्रॉफिट कहाँ से आया, ये तो एनजीओ है ना। ठीक है, माना एनजीओ है, हम प्रॉफिट मेकिंग के लिए नहीं चला रहे हैं एनजीओ, बट स्टिल एनजीओ में भी कहीं ना कहीं से इनकम आ जाती है ना। कोई कोई डोनेशन, जैसे मुकेश अंबानी जैसे लोग हैं, वो लोग आएंगे तो डोनेशन देके चल जाएंगे, कहीं से फीस का पैसा आता है, जो लोग एनजीओ के मेंबर बनते हैं वो लोग हर साल कुछ फीस देते हैं, सब्सक्रिप्शन फीस देते हैं, मेंबरशिप फीस देते हैं, तो कहीं ना कहीं से कई बार रद्दी बेच देता है तो उससे थोड़ा बहुत पैसा आ जाता है, तो कहीं ना कहीं से ना थोड़ा बहुत इनकम आ जाती है। आपने ट्वेल्थ में एनजीओ की अकाउंटिंग पढ़ी होगी, वहां पर आप लोगों ने देखा होगा कि एनजीओ में भी कहीं ना कहीं से माना कि वो लोग प्रॉफिट कमाने के लिए बिजनेस नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं से इनकम आ जाती है। तो वो जो पैसा आया है क्या वो शेयर होल्डर्स लोगों के लिए, ओनर्स के लिए है? नहीं, वो ओनर्स के लिए नहीं है। तो आप शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट नहीं बांट सकते डिविडेंड के नाम पे। डिविडेंड, डिविडेंड क्या होता है मैडम, आपको पता होना चाहिए। आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हो, कंपनी में जो भी प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट हम शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उसको एक नाम दे देते हैं, वो हम लोग बोलते हैं डिविडेंड बोलते हैं उसको। जब हम कंपनी का प्रॉफिट मेंबर्स में बांटते हैं तो उसको हम बोलते हैं डिविडेंड दे रहे हैं। तो dividend is nothing but a profit that is distributed to share holder. तो क्या हम प्रॉफिट शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं? नहीं। ओनर्स को दे सकते हैं? नहीं, ये ओनर्स के लिए है ही नहीं। अगर आप नॉर्मल कंपनी बना रहे हो, मैंने एक कंपनी बनाई, I am the owner, तो एक प्राइवेट कंपनी है, मैं और मेरा भाई दोनों ओनर है, तो वो कंपनी जितना भी प्रॉफिट कमाएगी वो मेरे और मेरे भाई का है, यानी ओनर्स का है, तो हम उस प्रॉफिट को निकाल लेंगे। जो ओनर होता है उसी का प्रॉफिट होता है ना, तो हम उस प्रॉफिट को निकाल लेंगे। हम ले सकते हैं, हाँ जी ले सकते हैं, कंपनी हमें डिविडेंड दे सकती है, बिल्कुल दे सकती है। बट अगर आप एनजीओ बना रहे हो, आप प्रॉफिट कमाने के लिए वो एनजीओ बना ही नहीं रहे हो, आप चैरिटी करने के लिए वो एनजीओ बना रहे हो, चैरिटी करना है आपको, तो आप प्रॉफिट क्यों बांटोगे शेयर होल्डर्स को? नहीं दे सकते, नहीं दे सकते। तो तीसरा, तो क्या करेंगे उस प्रॉफिट का? अगर कोई पैसा आया कहीं से, कहीं से डोनेशन आ गया, कहीं से कहीं से मेंबरशिप फीस आ गया, कहीं से सब्सक्रिप्शन फीस आ गया, क्या करेंगे उन पैसों का? तो उस प्रॉफिट को आपको इसमें एनजीओ में ही लगा देना है for the promotion of object, for the promotion of above object. जो ऊपर आपने ऑब्जेक्ट लिखा है ना कि आपने एनजीओ किस लिए बनाई है, आपने एनजीओ एजुकेशन करने के लिए बनाई है या एनवायरनमेंट को प्रमोट करने के लिए बनाई है, किस लिए बनाई है, उसी चीज में जो भी मान के चलो हमने एनजीओ बनाई है एजुकेशन के लिए, तो एजुकेशन में ही लगा दो ये पैसा। ये पैसा आप मेंबर्स को शेयर होल्डर के नाम पे नहीं दे सकते, जिस चीज के लिए आपने एनजीओ बनाई है उसी में ये पैसे को लगा दो। तो ये तीन हमें प्रॉमिस देना पड़ता है, हमें ये तीन प्रॉमिस देना पड़ता है सेंट्रल गवर्नमेंट के, कि central government pinky promise, central government pinky promise, मैं ये तीनों वादा करती हूँ, और अगर आप ये तीनों वादा करते हो और उसके बाद आप एप्लीकेशन दोगे सेंट्रल गवर्नमेंट को, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट चेकिंग वेकिंग करेगी, अगर उसको सब सही लगेगा, हाँ सब सही है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको लाइसेंस दे देती है। बधाई हो, घर में बच्चा पैदा हुआ है, बधाई हो, सेक्शन 8 कंपनी पैदा हुई है। समझ में आया? ये नॉर्मल कंसेप्ट होता है सेक्शन 8 कंपनी का। अब अगर आप इतना समझ गए हैं तो we are good to read the bookish language. Bookish language क्यों रीड करना है मैडम? जरूरी है क्योंकि आपका आपका पेपर सब्जेक्टिव है, तो सिर्फ समझने से कुछ नहीं होगा, लैंग्वेज भी रीड करना पड़ेगा। आप टूटी फूटी लैंग्वेज में लिख कर क्या होगे तो भले कंसेप्ट सही होगा, आंसर मार्क्स नहीं मिलेगा, राइट। तो bookish language is also important. Let's read the bookish language. Book में क्या लिखा है? सबसे पहले सेक्शन 8 कंपनी, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? सेक्शन 8 कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं। Deals with the company, deals with the formation of company which are form to, obviously uh, मैंने बताया ना सेक्शन 8 कंपनी में लिखा हुआ है कि अगर आपको चैरिटी कंपनी बनानी है तो कैसे बनाओगे, तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है deals with the formation of company which is formed to do dash. सबसे पहला पॉइंट कि आप कंपनी बना रहे हैं to promote any charitable object, कोई चैरिटी करने के लिए बना रहे हैं, जैसे art, science, education, charity, environment, ये सब चीजों के लिए बना रहे हैं। तो पहला पॉइंट हो जाएगा कि you are making a company, company is formed to, company is formed to do what? Company is formed to promote the charitable objects of commerce, art, science, sport, education, research, social welfare, religion, charity, protection of environment, etcetera. मतलब आप इनमें से कोई सोशल काम कर रहे हो, या तो आर्ट प्रमोट कर रहे हो, commerce, science, sports, education, research, social welfare, religion, charity, environment, etcetera. ठीक है। दूसरा, such company intend to apply its profit to promotion of its object. दूसरा पॉइंट मैंने क्या बोला? दूसरा पॉइंट बेसिकली, बेसिकली ये दूसरा पॉइंट हो गया, बेसिकली ना ये ना दूसरा पॉइंट हो गया, दिस छोड़ो इसको ना अपन ऐसे कर देते हैं, हाँ ये 1 पॉइंट, ये 2 पॉइंट, ये 3 पॉइंट, ये कॉमन है दोनों के लिए। It intend to apply its profit in promoting its object, basically हाँ ये दोनों मिलाकर के एक ही पॉइंट है, ये दोनों सेकेंड और थर्ड वाला मिलाकर के एक ही पॉइंट है ना। तो पहले पॉइंट नंबर 1 पढ़ना, फिर पॉइंट नंबर 2 पढ़ना, फिर पॉइंट नंबर 3 पढ़ना, ठीक है। ये, ये और ये एक ही पॉइंट है, ये सच कंपनी वाला प्रमोटिंग वाला एक ही पॉइंट है, ठीक है। अब थर्ड ये वाला पॉइंट देखो, नीचे वाला प्रोहिबिटिंग, प्रोहिबिटिंग मतलब कंप्लीट मना। देखो अगर लॉ में कहीं भी वर्ड रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है, मतलब पूरा मना नहीं है, थोड़े बहुत रिस्ट्रिक्शन है, थोड़े बहुत रिस्ट्रिक्शन है, बट ऐसा नहीं है कर ही नहीं सकते, वो रिस्ट्रिक्शंस का कंप्लायंस करके कर सकते हो। On the other hand promotion मतलब कंप्लीट मना है, कर ही नहीं सकते। प्रमोशन मतलब तो कर ही नहीं सकते, कंप्लीट मना है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोहिबिट है, प्रो, प्रोहि, प्रमोशन नहीं, सॉरी प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन मतलब कंप्लीट मना है, कर ही नहीं सकते। तो प्रोहिबिटिंग बोल रहा है मतलब दे ही नहीं सकते। क्या? Payment of dividend to member, member यानी ओनर्स, मेंबर कौन होते हैं? शेयर होल्डर्स बोल लो, ओनर्स बोल लो, एक ही बात है, ठीक है। तो आप क्या मेंबर्स को डिविडेंड दे सकते हो?
नहीं दे सकते, क्योंकि आपने प्रॉफिट मेंबर्स के लिए नहीं कमाए हैं, आपने प्रॉफिट ये सारा ऑब्जेक्ट करने के लिए कमाया है। तो कहाँ लगाएंगे प्रॉफिट? प्रॉफिट उसी ऑब्जेक्ट में लगा दो जिस ऑब्जेक्ट को प्रमोट करने के लिए आपने कंपनी बनाई है। तो such company intend to apply its profit to promoting its object. जब आप ये तीनों पिंकी प्रॉमिस करोगे उसके बाद ही आपको जो है गवर-, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है लाइसेंस देगी। कुछ कुछ एग्जाम्पल है सेक्शन 8 कंपनी के, जैसे कि एफ आई सी सी आई, असोचम, ये जितने भी अपने नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस बनते हैं ना, ये सेक्शन 8 कंपनी के फॉर्म पे बनते हैं। और आपको एक बात बताऊं, सेक्शन 8 कंपनी को अपने नाम के लास्ट में लिमिटेड वर्ड यूज करना ज़रूरी नहीं होता है। नॉर्मली अगर एक नॉर्मल कंपनी होती है तो उसको अपने नाम के आगे लिमिटेड वर्ड यूज करना ज़रूरी होता है। जैसे, अ, पब्लिक कंपनी में के लास्ट में वर्ड लिमिटेड होता है, प्राइवेट कंपनी के लास्ट में वर्ड प्राइवेट लिमिटेड होता है, लाइक रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो लिमिटेड ज़रूरी होता है हर कंपनी को अपने, आपके, अपने नाम के आखिरी में यूज़ करना। अगर वो पब्लिक कंपनी है तो उसका नाम लिमिटेड से एंड होगा, अगर वो प्राइवेट कंपनी है तो उसका नाम प्राइवेट लिमिटेड से एंड होगा। बट मैडम आपको पता है सेक्शन 8 कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसका नाम में ज़रूरी नहीं है कि वो लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड से एंड हो। उसके नाम में ना कुछ ऐसी जनरली फाउंडेशन वाली चीज़ें होती है, फाउंडेशन वर्ड वगैरह होता है। जैसे आप लोग ने सुना होगा बीइंग ह्यूमन फाउंडेशन, सुना होगा आप लोग ने, इन्फोसिस फाउंडेशन सुना होगा आप लोग ने, Infosys foundation, Reliance foundation, Reliance foundation तो सुना ही होगा, नीता अंबानी उसकी चेयरमैन है, रिलायंस फाउंडेशन। तो ये जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज है आपकी, बिग टाइकून्स है, सब लोग ने, सब लोग ने अलग से एक सेक्शन 8 कंपनी भी बनाया हुआ है चैरिटी करने के लिए, ठीक है। तो वो यूजुअली उसका नाम ऐसे फाउंडेशन वगैरह से एंड होता है। तो ये सारी भी एग्जाम्पल्स आपकी सेक्शन 8 कंपनी की, Tata foundation, Infosys foundation, Reliance foundation, इन लोगों ने बनाई है चैरिटी कंपनी, ठीक है। और यूजुअली चैरिटी कंपनी में ऐसे फाउंडेशन वगैरह वर्ड यूज होता है, या फिर इस टाइप की एसोसिएशंस जो होती हैं वो सेक्शन 8 कंपनी बनाती है, क्योंकि obviously they are not formed to make profit, right? They are simple organisation who are formed to promote industry, science, education, culture, all this thing. So that is why all these are the examples of Section 8 company, right? अब ये बेसिक बात हो गई। अब कुछ प्रोसीजरल बातें हैं, समझने वाली बातें देखो इतनी थी सेक्शन 8 कंपनी में, आ, बाकी कुछ प्रोसीजरल बातें लिखी हुई है वो एक बार देख लेते हैं हम। अब आपको मैं ये बात पहले ही बता चुकी हूँ कि अगर आपको एक सेक्शन 8 कंपनी बनानी है तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या लेना पड़ता है, लाइसेंस लेना पड़ता है, राइट। तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है power of central government to issue the licence. क्यों? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि इसको सेक्शन 8 कंपनी को लाइसेंस देने का। सबसे पहले यहाँ लिखा हुआ है Section 8 company allows the central government to register such person or association or person as a company with limited liability without adding the words, madam, without adding the words limited or private limited to its name by issuing license on such condition as it deems fit. कुछ नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर्स का बखान हो रहा है यहाँ कि अगर आपको सेक्शन 8 कंपनी बनानी है तो कौन आपको लाइसेंस दे सकता है, किसके पास पावर है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, सेंट्रल गवर्नमेंट आपको लाइसेंस दे सकता है to make a section 8 company. और इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि कंपनी वैसे तो विथ लिमिटेड लाइबिलिटी ही रहेगी, but still you can make a section 8 company without adding the word limited और private limited to your name. Madam Infosys foundation, Infosys foundation ये क्या है? सेक्शन 8 कंपनी है। हाँ ये सेक्शन 8 कंपनी है, बट मैम इसके नाम के आखिरी में लिमिटेड वर्ड तो नहीं है, इसके नाम के आखिरी में ना ही लिमिटेड वर्ड है ना ही प्राइवेट लिमिटेड है। तो मैंने अभी तो बोला कि section 8 companies are allowed to to uh, to not add their uh, to not add the word limited or private limited in their name. So अगर मैं सिर्फ इन्फोसिस फाउंडेशन लिखूं चलेगा क्या? हाँ चलेगा। और ये कौन अलाउ करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट। तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है central government can allow to register such person with limited liability without adding the word limited और प्राइवेट लिमिटेड टू इट्स नेम। कौन इशू करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट लाइसेंस इशू करती है। अब अगर हम देखो हर कंपनी के नाम के आगे जो लिमिटेड वर्ड यूज होता है ना, उसका मतलब ये होता है कि मेंबर्स की लाइबिलिटी जो है वो लिमिटेड है। इस लिमिटेड वर्ड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड है। तो मैम अगर सेक्शन 8 कंपनी में हम वर्ड लिमिटेड यूज नहीं कर रहे हैं, क्या इसका मतलब ये है कि मेंबर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड है? नहीं नहीं, ये सेक्शन 8 कंपनी एक एक्सेप्शन है कि भले ही वो उसको लिमिटेड वर्ड यूज करना जरूरी नहीं है अपने नाम में, फिर भी उसकी जो मेंबर्स की लाइबिलिटी होती है ना वो लिमिटेड ही होती है, राइट। तो ये एक एक्सेप्शन है, section 8 companies is an exception, जहां पर आपकी मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है बट स्टिल आपको नाम में ना लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड वर्ड जोड़ने की जरूरत नहीं होती है। ये हुआ। आगे बढ़ते हैं, बकवास लिखा हुआ है, the register registrar shall on the application register such person as a company under this section. उसके लिए आपको मैंने पहले ही बोला, अगर आपको as a section 8 company register होना है तो आपको एप्लीकेशन देना पड़ेगा। On registration you shall enjoy the privileges. यहाँ पर ऐसा क्यों लिखा हुआ है? ये दोनों लाइन बकवास है, uh, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लिखा है इसमें। इसका मतलब, इस ऊपर वाली लाइन का मतलब ये है कि आपको सेक्शन 8 कंपनी बनाने के लिए एप्लीकेशन देना पड़ेगा, ऑब्वियसली एप्लीकेशन देना पड़ेगा, कुछ डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, ये सारी चीजें। और, और आम, एक सेक्शन 8 कंपनी को बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। जब आप इंटर में जाओगे और जब आप Companies Act को थोड़ा ज्यादा डिटेल में पढ़ोगे, वहां पर आप देखोगे कि सेक्शन 8 कंपनी को बहुत सारे एग्जाम्पशंस दिए गए हैं कि भाई तू तो चैरिटी करने के लिए बनाया ना, तू तो प्रॉफिट करने के लिए नहीं बनाया, चल तेरे को ये सेक्शन कंप्लाई नहीं करना पड़ेगा, चल तेरे को ये काम नहीं करना पड़ेगा, चल तेरे को ये काम नहीं करना पड़ेगा। हम सेक्शन 8 कंपनी को गवर्नमेंट बहुत सारी बेनिफिट्स देती है, प्रिविलेजेस देती है, बेनिफिट्स देती है। कहाँ पर मैडम? Companies Act में। जब आप Companies Act डिटेल में पढ़ोगे इंटर में तब आपको समझ में आएगा। अभी तो फुद्दू सा दिया हुआ है 30 पेज का चैप्टर, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि on registration it shall enjoy privileges and obligations as of the limited company, यानी कि आपको लिमिटेड कंपनी की तरह सारे प्रिविलेजेस, सॉरी, आपको बहुत सारे प्रिविलेजेस मिलेंगे just like a limited company. And एक सेक्शन कंपनी को और भी बहुत सारे बेनिफिट्स और प्रिविलेजेस मिलते हैं गिवन बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। तो बकवास बात लिखी हुई है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस रिवोक कर सकती है? यस, सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस रिवोक भी कर सकती है। कब कब मैडम? अब देखो, ये बहुत ही जेन्युइन सी बात है कि आपने तीन चीजें प्रॉमिस की थी, आपने तीन चीजें सेंट्रल गवर्नमेंट को पिंकी प्रॉमिस की थी कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट मैं ना चैरिटी करूंगा, मैं ना एजुकेशन प्रमोट करूंगा। दूसरा, गवर्नमेंट गवर्नमेंट मैं ना प्रॉफिट शेयर होल्डर्स को नहीं बांटूंगा। तीसरा, गवर्नमेंट गवर्नमेंट मैं ना प्रॉफिट को ऑब्जेक्ट के प्रमोशन में लगाऊंगा। आपने तीन वादा किया था। एक बात बताओ, अगर आप तीनों वादे में से कोई वादा तोड़ देते हो, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस वापस ले लेगी? बिल्कुल ले लेगी। आपने वादा किया था गवर्नमेंट गवर्नमेंट मैं, मैं ये तीनों चीजें नहीं करूंगा। आपने वादा किया था पापा पापा मैं ना टॉफी नहीं गिराऊंगा, तो और आपने गिरा दिए, तो पापा क्या करेंगे? टॉफी वापस ले लेंगे आपसे? बिल्कुल ले लेंगे। तो यहाँ पर एक बात बताओ, सेंट्रल गवर्नमेंट, आपने तीन वादे किए थे सेंट्रल गवर्नमेंट को और वो तीन वादा करके सेंट्रल गवर्नमेंट से शादी कर लिया था, अब आप वादा नहीं निभाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट डिवोर्स दे देगी आपको, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट आपने जो आपको लाइसेंस दिया वो रिवोक कर लेगी। तो सवाल ये उठता है, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट आपको जो लाइसेंस दी है वो वापस ले सकती है? बिल्कुल ले सकती है, जो लाइसेंस दिया है वही तो ले सकता है ना, तो सेंट्रल गवर्नमेंट रिवोक कर सकती है। हाँ, सवाल ये उठता है कौन कौन सी सिचुएशन में। तो सबसे पहला तो अगर आपने वो जो तीन कंडीशन थी ना, वो जो तीन कंडीशन थी उसमें अगर कोई ब्रीच किया तो, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई आपको कंडीशन रखी थी लाइसेंस देते वक्त, लाइसेंस देते वक्त सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपको कोई कंडीशन दी थी, आपने उस कंडीशन का ब्रीच कर दिया तो सेंट्रल गवर्नमेंट लाइसेंस वापस ले लेगी। वो जो स्टार्टिंग में तीन कंडीशन पढ़े अपन ने, जो आपने तीन पिंकी प्रॉमिस किए थे कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट में ये काम नहीं करूंगा, अगर आप उन तीनों कंडीशन में से किसी भी कंडीशन को ब्रीच कर देते हो तब सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस वापस ले लेगी। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को पब्लिक इंटरेस्ट में सही लगेगा कि यार ये तो गलत काम कर रही है, ये तो चैरिटी कर ही नहीं रही है, ये कंपनी तो चैरिटी करने के लिए बनाई गई थी बट ये तो चैरिटी कर ही नहीं रही है, लोगों का तो नुकसान हो रहा है इससे, तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को पब्लिक इंटरेस्ट में लगेगा तो वो रिवोक कर सकती है। अगर आप फ्रॉड करोगे, अगर आप चैरिटी करने के लिए कंपनी बनाए हो बट आप चैरिटी नहीं कर रहे हो, आप पैसे की हेरफेर करने के लिए, फ्रॉड करने के लिए आप कंपनी बनाए हो और नाम चैरिटी का यूज कर रहे हो, तो सेंट्रल गवर्नमेंट लाइसेंस वापस ले सकती है। तो कुछ ऐसे दो तीन कंडीशन लिखे हुए हैं जहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है आपके लाइसेंस को रिवोक कर सकती है। बुक में पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। The central government may by order revoke, revoke कर सकती है, हाँ, revoke the licence where the company contravene the requirement of the condition of this section. पहला, कब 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 वो रिवोक कर सकती है? पहला, अगर वो कंट्रावीन करते हैं Any requirement or condition of this section subject to which license is issued or where the affairs are conducted fraudulently, second point, or the violation of the object of the company or violation of object, third point, or prejudicial to public interest, fourth point, and बस चार चार कंडीशन दिए हुए हैं कि चार सिचुएशन में सेंट्रल गवर्नमेंट आपके लाइसेंस को वापस ले सकती है। पहला यहाँ पर देखो, violation of object. Violation of object यानी आपने जिस ऑब्जेक्ट के लिए कंपनी बनाई थी वो ऑब्जेक्ट जो है आपने पूरा नहीं किया। मतलब आप बोल रहे हो हम एजुकेशन प्रमोट करने के लिए कंपनी बनाए, सेक्शन एट कंपनी, लेकिन आप एजुकेशन को प्रमोट ही नहीं कर रहे हो। और आपका तीन ऑब्जेक्ट था, पहला था कि आप प्रमोट करोगे इनमें से कोई चीज़ है, दूसरा था आपकी प्रॉफिट को जो है आप शेयर होल्डर्स को नहीं बांटोगे, तीसरा था कि प्रॉफिट को ऑब्जेक्ट के प्रमोशन में लगाओगे। अगर आप इन तीनों ऑब्जेक्ट में से किसी भी ऑब्जेक्ट का वायलेशन करते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस वापस ले लेगी। दूसरा, हो सकता है कि सेक्शन के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई कंडीशन रखी होगी आपके ऊपर लाइसेंस देते वक्त, या फिर सेक्शन एट में जो भी रिक्वायरमेंट्स है, सेक्शन एट में और भी सेक्शन एट कंपनी के लिए बहुत सारे कंडीशंस लिखे गए हैं। अगर आप सेक्शन एट को कंट्रावीन करते हो, यानी सेक्शन एट का पालन नहीं करते हो, या सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई कंडीशन रखी थी उस कंडीशन का पालन नहीं करते हो, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस वापस ले लेगी। तो देखो यहाँ पर लिखा है if company contravene any of the requirement, इस सेक्शन की कोई रिक्वायरमेंट या फिर condition subject to which licence is issued, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई कंडीशन रख के आपको लाइसेंस इशू किया था और आपको कंडीशन का ब्रीच कर देते हो तो आपका लाइसेंस रिवोक कर लिया जाएगा। थर्ड, आपका कंडक्ट फ्रॉडुलेंटली हो रहा है, यानी आप फ्रॉड कर रहे हो। फोर्थ, अगर आप जो है पब्लिक इंटरेस्ट के अगेंस्ट काम कर रहे हो, तो इन चारों सिचुएशन में जो है सेंट्रल गवर्नमेंट आपके लाइसेंस को रिवोक कर सकती है। मैडम कौन कौन सी सिचुएशन है? पहला, अगर आपका जो तीन ऑब्जेक्ट था ना, तीन ऑब्जेक्ट, उसको आपने ब्रीच कर दिया। दूसरा, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई कंडीशन या रिक्वायरमेंट रखी थी लाइसेंस देते वक्त, आपने उस कंडीशन या रिक्वायरमेंट को ब्रीच कर दिया तब, आप फ्रॉड कर रहे हो तब, और अगर आप कोई काम पब्लिक इंटरेस्ट के अगेंस्ट कर रहे हो, तो इन चारों सिचुएशन में सेंट्रल गवर्नमेंट आपके लाइसेंस को रिवोक कर सकती है, वापस ले सकती है। अब जैसे ही आपकी आपको सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस रिवोक कर लेगी तो आपको अपने आप को कन्वर्ट करना पड़ेगा इन अ नॉर्मल कंपनी। पहले आप सेक्शन एट कंपनी थे, तो मान के चलो आपका नाम था, आपका नाम था X Y Z foundation, foundation X Y Z foundation. ये आप कौन हो? ये आप सेक्शन एट कंपनी हो। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट आपका सेक्शन एट कंपनी का लाइसेंस वापस ले लेती है, मतलब अब आप एज ए चैरिटी कंपनी काम नहीं कर सकते, तो अब आपको कन्वर्ट होना पड़ेगा इनटू अ नॉर्मल कंपनी। इन आपको कन्वर्ट होना पड़ेगा इनटू अ नॉर्मल कंपनी, और नॉर्मल कंपनी में कन्वर्ट होने के लिए अब आपको अपने नाम के आगे ऐड करना पड़ेगा या तो लिमिटेड या तो प्राइवेट लिमिटेड, क्योंकि नॉर्मल कंपनी को अलाउड नहीं है बिना लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड के नाम यूज करना। नॉर्मल कंपनी में हमेशा पब्लिक कंपनी है तो वो लिमिटेड वर्ड से एंड होता है, और प्राइवेट कंपनी है तो वो प्राइवेट लिमिटेड से एंड होता है। इसलिए यहाँ पर एक बात लिखी हुई है कि एंड ऑन रिवोकेशन, जैसे ही रजिस्ट्रार जो है रिवोक कर लेगा आपका लाइसेंस, तो आपको ये वर्ड लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड अपने नाम के आगे यूज करना पड़ेगा। बट हाँ, हर किसी को आखिरी मौका दिया जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट बिना आपकी बात सुने आपका लाइसेंस ऐसे ही नहीं रिवोक कर सकती। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लग भी रहा है आपने ब्रीच कर दिया, आपने फ्रॉड कर दिया, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको पूछेगी कि आप कुछ सफाई देना चाहते हैं, आप अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हैं कि नहीं तो हम आपका लाइसेंस रिवोक कर लेंगे। जैसे कटघरे में कोर्ट हियरिंग्स में किसी गुनहगार को गुनहगार साबित करने से पहले उससे भी एक बार पूछा जाता है कि आप आखिरी अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हैं क्या अपने बचाव में। तो यहाँ पर क्या सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसे ही अपने आप लाइसेंस रिवोक कर लेगा? नहीं, उसको पहले सामने वाले को अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देना पड़ेगा कि अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो कह लो, ठीक है। अगर आप कहना चाहते हो नहीं हमने फ्रॉड नहीं किया, कोई सफाई देना चाहते हो तो कह लो। तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है before such revocation central government must give in written notice of its intention to revoke the license and opportunity of being heard. बिना लाइसेंस रिवोक करने से पहले हमें सामने वाले को, सेंट्रल गवर्नमेंट को रिटर्न नोटिस देना पड़ेगा। बिना बताए कैसे लाइसेंस रिवोक कर लेगी? ब्रेकअप करने से पहले सामने वाले को बताना तो पड़ेगा ना, ब्रो ब्रेकअप, ब्रो ब्रेकअप, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट रिटर्न में नोटिस देगी और क्या देगी? अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगी, अपॉर्चुनिटी टू बी हर्ड यानी उसको आखिरी मौका बोलने का देगी। समझ में आया? This was all about the revocation topic, revocation of licence. अब कुछ उसके आगे की बातें, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने लाइसेंस रिवोक कर लिया तो लाइसेंस रिवोक करने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डर्स दे सकती है कंपनी को। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लग रहा है कि ये सेक्शन 8 कंपनी, ये सेक्शन 8 कंपनी अकेले अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं and they are similar, they are similar, उसको अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है ये दोनों अलग अलग काम नहीं कर पाएंगे, तो central government further licence revoke करने के बाद ये भी ऑर्डर दे सकता है कि आप दोनों कंपनी मर्ज हो जाइए, आप दोनों कंपनी अमेलगमेट हो जाइए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट फर्दर रिवोक करने के बाद कुछ और भी ऑर्डर्स दे सकता है, जैसे कि वो बोल सकता है आप दोनों अमेलगमेट हो जाइए। तो आगे बढ़ते हैं, order of the central government where the license is revoked there the central government में, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने लाइसेंस रिवोक कर लिया तो लाइसेंस रिवोक करने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट में इन पब्लिक इंटरेस्ट, अगर उसको पब्लिक इंटरेस्ट में सही लग रहा है तो ऑर्डर कर सकती है क्या कि company registered under this section should be amalgamated with another company registered under this section having similar objects to form a single company with such constitution, properties, power, rights, authorities, privileges, duties, etcetera. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर लाइसेंस रिवोक हो गया तो सेंट्रल गवर्नमेंट पब्लिक इंटरेस्ट में ये ऑर्डर दे सकती है कि एक कंपनी दूसरी कंपनी के साथ अमेलगमेट हो जाए। इसका क्या मतलब है? और why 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 company registered under this section should be amalgamated with another company registered under this section. इसका मतलब ये है कि एक सेक्शन 8 कंपनी सिर्फ सेक्शन 8 कंपनी से ही मर्ज हो सकती है, वो भी जैसे अगर एक सेक्शन 8 कंपनी वो एजुकेशन को प्रमोट कर रही है, दूसरी सेक्शन 8 कंपनी है वो एनवायरनमेंट को प्रमोट कर रही है, तो ये दोनों मर्ज नहीं हो सकते क्योंकि ये दोनों का इंटरेस्ट अलग अलग हो जाएगा। ये कंपनी स्कूल्स बना रही है, ये वाली कंपनी पेड़ पौधे लगा रही है, नर्सरीज बना रही है, तो दोनों का ऑब्जेक्ट एकदम अलग अलग हो गया, तो ऑब्वियसली बात है वो मर्ज हो जाएंगे तो कैसे काम करेंगे। अगर दो लोगों का ऑब्जेक्ट सेम है तभी तो वो लोग साथ में काम कर सकते हैं ना। एक बात बताओ, क्या सेक्शन 8 कंपनी को किसी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी से मर्ज किया जा सकता है? नहीं, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। सेक्शन 8 कंपनी चैरिटी करने के लिए बनाई गई है, उनका प्रॉफिट इंटेंशन है ही नहीं। और एक नॉर्मल कंपनी, नॉर्मल कंपनी मान के चलो रिलायंस इंडस्ट्रीज, वो प्रॉफिट करने के लिए बनाई गई है, वो चैरिटी करने के लिए नहीं बनाई है। तो इसका मेन मोटिव है प्रॉफिट कमाना, प्रॉफिट कमाएंगे, प्रॉफिट कमाएंगे शेयर होल्डर्स को देंगे, प्रॉफिट कमाएंगे शेयर होल्डर्स को देंगे। ये तो प्रॉफिट कमा ही नहीं सकती, हम प्रॉफिट नहीं कमा रहे, हम चैरिटी कर रहे हैं। और जो भी अगर आ भी जाता है कोई पैसा, प्रॉफिट आ भी जाता है तो भी मेंबर्स को नहीं देंगे। तो ये दोनों तो पूरे नॉर्थ साउथ है, जम्मू कश्मीर और कन्याकुमारी, तो क्या ये दोनों कंपनी को मर्ज किया जा सकता है? ऑब्वियसली नहीं। तो अगर एक सेक्शन, सेक्शन 8 कंपनी को मर्ज करना होगा तो किसके साथ मर्ज करेंगे? ऑब्वियसली दूसरी सेक्शन 8 कंपनी के ही साथ मर्ज करेंगे, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी के साथ कर ही नहीं सकते। It will be totally logical, they can not operate together because they have different objectives, right. Also एक सेक्शन 8 कंपनी को सिर्फ दूसरी सेक्शन 8 कंपनी के साथ ही मर्ज किया जा, किया जा सकता है, वो भी which is having a similar object. कहने का मतलब ये है कि अगर एक चैरिटी कंपनी एजुकेशन कर रही है, एक चैरिटी कंपनी एनवायरनमेंट प्रमोट कर रही है, तो ये दोनों को मर्ज नहीं किया जा सकता क्योंकि इसका काम अलग है। ये नर्सरीज वगैरह बना रही है, पेड़ पौधे लगा रही है, एनवायरनमेंट को प्रमोट कर रही है, ये बच्चों की एजुकेशन को प्रमोट कर रही है, तो दोनों का इंटरेस्ट अलग अलग हो गया। तो इसलिए अगर दो सेक्शन 8 कंपनी है, दोनों एजुकेशन को प्रमोट कर रहे हैं, तभी उनको मर्ज किया जा सकता है। इसलिए यहाँ पर लिखा है सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो दो सेक्शन 8 कंपनी को मर्ज कर सकती है जिनका सिमिलर ऑब्जेक्ट है। सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे, अगर उसको ये लग रहा है पब्लिक, पब्लिक इंटरेस्ट में, तो ये ऑर्डर दे सकती है कि एक कंपनी जो कि इस, इस सेक्शन के अंदर रजिस्टर्ड है, यानी सेक्शन 8 कंपनी है, कैन बी अमेलगमेटेड, मतलब मर्ज होना, दो कंपनी मिलके जब एक सिंगल कंपनी बनाती है तो उसको बोलते हैं amalgamated. Can be amalgamated with another company registered under this section having similar object. मतलब उसको अमेलगमेट होना होगा तो वो किसके साथ होगी, दूसरी सेक्शन 8 कंपनी के ही साथ, वो भी which is having similar object. Are you understanding? तो ये था small point about order of central government. इतना समझ में आया? यस। अब कुछ छोटी सी बेसिक बात हुई है कि अगर कुछ कंट्रावेंशन वगैरह हो गया तो फाइन वगैरह कितना लगेगा। तो बेसिक सी बात लिखी है कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी भी सेक्शन का नॉन कंप्लायंस किया तो कंपनी को कितने की पेनाल्टी लग जाएगी, फाइन लग जाएगा कितने का, दस, मिनिमम 10 लाख से लेके 1 करोड़ तक का। यानी अगर एक कंपनी ने, अगर एक सेक्शन 8 कंपनी ने सेक्शन 8 का या किसी कंडीशन का नॉन कंप्लायंस कर दिया तो उस कंपनी को फाइन लग जाएगा कितने का, गवर्नमेंट की मर्जी है, कितना भी फाइन लग सकता है, कितना फाइन किससे कितने बीच में हो सकता है, 10 लाख से 1 करोड़ के बीच का फाइन लग सकता है। मतलब depending upon your size of the company, depending upon the nature of default, कितना बड़ा डिफॉल्ट किया आपने, उस हिसाब से 10 लाख से 1 करोड़ तक के बीच का फाइन लग सकता है। किसको? कंपनी को। बस कंपनी को लगेगा नहीं मैडम, डायरेक्टर्स और जो ऑफिसर इन डिफॉल्ट होते हैं उनको भी लगेगा। और, अ, जो भी डायरेक्टर्स और ऑफिसर इन डिफॉल्ट होते हैं उनको कितने का फाइन लग जाएगा, उनको लग जाएगा फाइन 25,000 से लेके 25 लाख, 25,000 से 25 लाख का फाइन लग सकता है। और अगर आपने फ्रॉड किया ना तो 447 के अंदर लाइबल हो जाओगे। मैम what is 447? 447 एक सेक्शन है जो कि पनिशमेंट फॉर फ्रॉड बताता है कि अगर आपने फ्रॉड किया, पनिशमेंट फॉर फ्रॉड, जो ये बोलता है कि अगर आपने फ्रॉड किया, अगर आपने फ्रॉड किया, सेक्शन 8 कंपनी, अ, ये बोल, सॉरी, ये वाला लाइन ये बोल रहा है कि अगर आपने फ्रॉड किया तो आपको कौन सी पनिशमेंट मिलेगी, वो वाली पनिशमेंट जो 447 में लिखी हुई है। बेसिकली पूरे Companies Act में अगर आप किसी भी सेक्शन के अंदर फ्रॉड करते हैं, पूरे Companies Act में अगर आप किसी भी सेक्शन के अंदर फ्रॉड करते हैं तो आपको 447 की पनिशमेंट लग जाती है। 447 में कुछ नहीं, बस पेनाल्टी लिखी हुई है कि 1 करोड़, 2 करोड़, 10 करोड़ इतने की फाइन लग जाएगा, फाइन पेनाल्टी लिखी हुई है और कुछ नहीं। मैडम याद करना है क्या 447 में कितनी पेनाल्टी लिखी हुई है? नहीं, आपको नहीं करना है, इंटर में करना होगा, ठीक है। तो बेसिक सी बात हो गई कि अगर सेक्शन 8 का नॉन कंप्लायंस होता है तो कंपनी को फाइन लग जाएगा 10 लाख से 1 करोड़ तक का। 1 करोड़ यानी 100 लाख हो गया, 1 करोड़ यानी 100 लाख। और जो ऑफिसर इन डिफॉल्ट है, OID जिसको मैं शॉर्ट में लिखती हूँ, यानी जो भी डायरेक्टर्स और ऑफिसर्स जिनकी गलती है, जिनकी गलती है, उनको फाइन लग जाएगा 25,000 से लेके 25 लाख तक का। और अगर किसी ने भी फ्रॉड किया तो 447 में जो पेनाल्टी लिखी हुई है वो भी लग जाएगी। इसी के साथ अपना ही होता है कंप्लीट छोटा सा टॉपिक सेक्शन 8 कंपनी का। कुछ बेसिक बातें लिखी हुई है पॉइंटर्स में, उसको एक बार रीड कर लेते हैं। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सेक्शन 8 कंपनी के बारे में, अच्छा इसको बना लेना, बुक में ही बना सकते हो, जहाँ पर लिखा हुआ है बुक में ही बना सकते हो। ये छोटा सा ऐसे लिख लेना, शॉर्टकट, शॉर्टकट हो जाएगा। किसका शॉर्टकट? इसका शॉर्टकट। पूरा पैराग्राफ नहीं पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ ये पढ़ के पूरा रिवाइज हो जाएगा।
ठीक है, अब कुछ पॉइंटर्स दिए हुए हैं, वो पॉइंट्स पढ़ लेते हैं। सेम रिपीटेड पॉइंट्स है, रिपीटेड पॉइंट्स है, कुछ नहीं, रिवाइज करने के लिए शॉर्ट पॉइंट्स में दिया हुआ है। सबसे पहला section eight company formed for the promotion of commerce I पढ़ चुके हैं क्या? हाँ पढ़ चुके हैं। Requirement minimum share capital does not apply. क्या सेक्शन एट कंपनी बनाने के लिए कुछ ऐसा ऐसा है क्या मिनिमम एक लाख रुपए लगेगा, मिनिमम दो लाख? नहीं, एक रुपए से भी बना सकते हो। मिनिमम ऐसा कुछ नहीं है कि मिनिमम इतना लगेगा। Use its profit for promotion of object हो चुका है क्या? हाँ। Do not declare dividend to members हो चुका है क्या? हाँ, मेंबर्स को डिविडेंड नहीं दे सकते ना मेंबर्स को प्रॉफिट नहीं बांट सकती। ये सारे पॉइंट्स हो चुके हैं बिल्कुल। Operate under special licence from central government हो चुका है क्या? हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट को, सेक्शन एट कंपनी को स्पेशल लाइसेंस लेना पड़ता है सेंट्रल गवर्नमेंट से, ऑलरेडी बता चुकी हूँ। Need not to use the word limited private limited in its name and adopt a more suitable name as a club, chambers of commerce etcetera. हो चुका है क्या? बिल्कुल हो चुका है कि सेक्शन एट कंपनी को limited private limited word use करने की जरूरत नहीं है, वो कोई भी जनरल वर्ड यूज कर सकती है, जैसे club. Mostly section eight companies में क्लब वर्ड भी यूज होता है, club, chamber of commerce, foundation etcetera. अगर आपने कंडीशन कंट्रावीन की तो लाइसेंस रिवोक हो सकता है, बिल्कुल। अगर लाइसेंस रिवोक हो, होता है तो क्या सेंट्रल गवर्नमेंट आपके स्टेटस को कन्वर्ट कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है। क्या आपको वाइंड अप कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है। क्या आपको अमैलगमेट कर सकती है विद दूसरी section eight company having similar object? Yes. यानी कि अगर आपको आप आपको कोई भी कंट्रावीन करते हो और सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस रिवोक करती है, तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट आपका लाइसेंस रिवोक करती है तो वो आपको बंद होने के लिए भी बोल सकती है, वो आपको ये भी बोल सकती है कि कन्वर्ट होकर नॉर्मल प्राइवेट या पब्लिक कंपनी में बन जाओ, और वो आपको ये भी बोल सकती है कि आप दोनों मर्ज हो जाओ। सेंट्रल गवर्नमेंट को जैसा सही लगेगा वैसा करेगी। अच्छा, क्या जनरल मीटिंग बुला सकती है? अब क्यों ये ऐसा एक लाइन दे दिया जनरल मीटिंग का? जनरल मीटिंग, जनरल मीटिंग मतलब यहाँ पर लिख लो, क्योंकि जनरल मीटिंग आपके टॉपिक में है नहीं, आपके सिलेबस में है नहीं, इसलिए मैं इसको डिटेल में नहीं समझाऊंगी। इसका मतलब बस इतना लिख लो, शेयर होल्डर्स मीटिंग। हर साल, आ, आ, हर साल बोल रही हूँ, सॉरी, जब भी मेंबर्स मिलते हैं, मेंबर्स आपस में मीटिंग करते हैं, ऑब्वियसली मीटिंग नहीं करना पड़ेगा क्या? मीटिंग तो करना पड़ेगा ना, तभी तो they will be able to take decisions. So all the whenever all the shareholders और the members of the company meet, that meeting is known as general meeting. General meeting means shareholders की meeting, general meeting means shareholders की मीटिंग। और जब भी आप एक नॉर्मल कंपनी जनरल मीटिंग बुलाती है तो उसको 21 दिन का नोटिस देना पड़ता है। मतलब जैसे शादी में होते हैं ना फूफा जी, कि अगर उनको शादी में बुलाना है तो कम से कम 2 महीने पहले बता दो। अगर एक हफ्ते पहले बताओगे या एक महीने 15 दिन पहले बताओगे तो वो नहीं आएंगे, वो नाराज हो जाएंगे फूफा जी। नहीं नहीं, 15 दिन पहले बताओगे तो नाराज हो जाएंगे। फूफा जी को 2 महीने पहले से बताना पड़ता है और कम से कम 4-5 बार फोन करने पड़ते हैं। 2 महीने पहले से बताना पड़ता है कि फूफा जी शादी आइएगा, तभी फूफा जी आएंगे, नहीं तो फूफा जी गुस्सा हो जाएंगे। ठीक है, वही वाली बात है यहाँ कि आपको ना कंपनी में बुलाने के लिए, आपको मीटिंग में बुलाने के लिए शेयर होल्डर्स को कम से कम 21 दिन का नोटिस देना पड़ता है। अगर आप ऐसे मीटिंग के 1-2 दिन पहले बुलाओगे तो वो लोग नहीं आएंगे। और भी तो काम रहता है हमारे पास, पहले से एडवांस में बता के रखो ना, और भी तो काम होते हैं। तो यहाँ पर एक बात बोल दिया गया कि ताकि वो अपना शेड्यूल खाली रखें उस समय। तो आपको अगर किसी बंदे को मीटिंग में बुलाना है, जैसे शादी का इन्विटेशन होता है ना कि शादी में आइएगा, शादी में आइएगा, एक महीने पहले सब इन्विटेशन दे देते हैं ना, वैसे ही कंपनी की जब भी जनरल मीटिंग होती है ना, शेयर होल्डर्स की मीटिंग होती है, तो हमें नोटिस देकर, नोटिस क्या होता है, नोटिस मतलब इनविटेशन। जैसे शादी का इनविटेशन होता है कि शादी में आइएगा, शादी में जरूर आना, शादी में जरूर आना, शादी में जरूर आना, वैसे ही जनरल मीटिंग में बुलाने के लिए हमें इन्विटेशन देना पड़ता है कि जनरल मीटिंग है होटल वेलिंगटन कोर्ट में इस तारीख को इस जगह पे, जनरल मीटिंग में आना, जनरल मीटिंग में आना, जनरल मीटिंग में आना। तो हमें उनको नोटिस देना पड़ता है। It is nothing but an invitation. कितने दिन पहले देंगे भैया, एक दिन पहले देंगे तो आएंगे नहीं, वो फूफा जी है नाराज हो जाएंगे। नॉर्मल कंपनी को कम से कम 21 दिन पहले नोटिस देना पड़ता है। बट मैडम अगर एक सेक्शन 8 कंपनी है तो उसको थोड़ा रिलैक्सेशन है, उसको 21 दिन का नोटिस देने की जरूरत नहीं है, वो सिर्फ 14 दिन पहले नोटिस देगी तो भी चल जाएगा। यानी एक सेक्शन 8 कंपनी को ये बेनिफिट दिया गया है कि वो जो जनरल मीटिंग का नोटिस देती है उसको 21 दिन की देने की जरूरत नहीं है, वो 14 दिन का नोटिस देगी तो भी चल जाएगा। यानी मीटिंग के 14 डेज पहले अगर हम इन्फॉर्म करेंगे कि मीटिंग में आना, मीटिंग में आना, तो भी चल जाएगा। ठीक है, बाकी जो रिक्वायरमेंट्स है डायरेक्टर्स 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 के लेके क्या कोई भी रिक्वायरमेंट अप्लाई होती है? नहीं। Requirement of minimum number of directors, independent director does not apply. अब आप बोलोगे ये क्या होता है मैडम? बेसिकली आप लोग के सिलेबस में डायरेक्टर्स के बारे में कुछ नहीं दिया हुआ है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स के बारे में कुछ नहीं दिया हुआ है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एक, एक ओपीसी में कम से कम मिनिमम एक डायरेक्टर होना चाहिए, एक प्राइवेट कंपनी में मिनिमम 2 डायरेक्टर होना चाहिए और एक पब्लिक कंपनी में मिनिमम 3 डायरेक्टर्स होना चाहिए। तीनों में मिला करके मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स हो सकते हैं, मैक्सिमम 15। तो ये कुछ रिक्वायरमेंट्स है और डायरेक्टर्स को लेकर के कि मिनिमम एक होना चाहिए ओपीसी में, प्राइवेट कंपनी में मिनिमम 2 डायरेक्टर्स होने चाहिए, पब्लिक में 3, तीनों में मैक्सिमम 15 डायरेक्टर हो, हो सकते हैं। आपको पता है ये जो रिक्वायरमेंट है ये सेक्शन 8 कंपनी को अप्लीकेबल नहीं होती है। यानी सेक्शन 8 कंपनी में कितने भी डायरेक्टर हो, एक हो, 2 हो, 15 हो, 20 हो, 25 हो, 50 हो, चल जाएगा। जो भी डायरेक्टर्स को लेकर के या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, को लेकर के Companies Act में जो भी रिक्वायरमेंट है वो नॉर्मल कंपनीज को अप्लाई होती है, सेक्शन 8 कंपनी को अप्लाई नहीं होती है। तो ये एक बेनिफिट मिला। हाँ बेनिफिट मिला, मैंने आपको बताया ना कि सेक्शन 8 कंपनी को बहुत सारे बेनिफिट्स मिले हुए हैं Companies Act के अंदर, ठीक है। और क्या है, नीड नॉट कंस्टिट्यूट एनआरसी और एसआरसी। बाप रे, एक एक वर्ड दे दिया, इस, इस एक एक वर्ड के ऊपर एक एक लेक्चर्स होते हैं। अब मैं इसको कैसे समझाऊं, पागल है आपका, आ, आ, मतलब बुक आपकी बनाते समय गांजा फूक करके आपकी बुक बनाए हैं, ठीक है, आईसीआई की। बेसिकली, आ, आ, हर कंपनी में, नॉट हर कंपनी में, कुछ कुछ बड़ी बड़ी कंपनीज में, पब्लिक और प्राइवेट कंपनीज में, डिपेंडिंग अपॉन their turnover और depending upon their paid up limit, some companies are required to make committees. जैसे अपने सोसाइटी में कमिटीज होती है ना, अलग अलग काम के लिए कमेटी बना देते हैं। जैसे गणेश चतुर्थी आ रही है तो गणेश पूजा के लिए कमेटी बना दी गई, दुर्गा पूजा आ रही है तो दुर्गा पूजा के लिए कमेटी बना दी गई। अलग अलग पर्पस के लिए हम अलग अलग कमेटी बनाते हैं और जो कमेटी होती है वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए होती है। वैसे ही कंपनी में ना हम अलग अलग काम के लिए अलग अलग कमेटी बना देते हैं। जैसे डायरेक्टर्स के अपॉइंटमेंट और रेमुनरेशन के लिए हमने अलग से कमेटी बना दी, उसका नाम है नॉमिनेशन एंड रेमुनरेशन कमेटी। जैसे कि शेयर होल्डर्स के साथ रिलेशनशिप मैनेज करने के लिए हमने उनका ग्रीवेंस सॉल्व करने के लिए हमने एक कमेटी बना दी, उस कमेटी का नाम रख दिया स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी। तो अलग अलग पर्पस के लिए हम क्या करते हैं, कमेटी बना देते हैं। तो कुछ कुछ कंपनीज को रिक्वायरमेंट होती है कमेटी बनाने की, बट सेक्शन 8 कंपनी को नहीं होती है। सेक्शन 8 कंपनी को एग्जाम्प्ट कर दिया गया कि सेक्शन 8 कंपनी को नॉमिनेशन रेमुनरेशन कमेटी बनाने की जरूरत नहीं है और सेक्शन 8 कंपनी को स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी बनाने की जरूरत नहीं है। अब ये एनआरसी और एसआरसी क्या होता है बहुत डिटेल में समझने की जरूरत नहीं है, इंटर में आप लोग इसको बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं। अभी के लिए बस इतना समझ लो कि कंपनी को कमिटीज बनाना पड़ता है अलग-अलग, अ, पर्पस के लिए, स्पेसिफिक कमेटी जैसे NRC, SRC, but section 8 company को ये सारी कमिटीज बनाने की जरूरत नहीं है, तो उसको ये सब बेनिफिट दिया गया है, ये सब बेनिफिट दिया गया है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि partnership firm can become a member of section 8 company. सबसे पहले तो आप मेरे को ये बात बताओ, पार्टनरशिप पूरा चैप्टर अपन कंप्लीट कर चुके हैं। एक अगर पार्टनरशिप फर्म है, क्या थ्री इडियट्स, उसमें तीन पार्टनर्स है, रेंचो, फरहान और राजू। क्या थ्री इडियट्स अपने आप में एक इंसान है? क्या थ्री इडियट्स अपने आप में एक लीगल पर्सन है? क्या थ्री इडियट्स की सेपरेट लीगल एंटिटी है? क्या ये सेपरेट लीगल पर्सन है? क्या इसकी सेपरेट लीगल एंटिटी है? जल्दी बता दो, बोलो।
No ma'am.
नो नहीं है, ऑफ कोर्स नहीं है, ठीक है। तो, अ, अनुराग आपका आंसर मैं समझ सकती हूँ, आप एक भी क्लासेस अटेंड नहीं की हो पार्टनरशिप की, एक दो को छोड़ के, इसीलिए आपका आंसर गलत है। इसीलिए क्लासेस इंपॉर्टेंट होती हैं। आर्ची वेरी गुड। ये पार्टनरशिप फर्म अपने आप में कोई लीगल एंटिटी नहीं है, अपने आप में कोई लीगल पर्सन नहीं है। तो जब इंसान ही नहीं है तो क्या पार्टनरशिप शेयर खरीद सकता है? जब लीगल पर्सन ही नहीं है तो क्या कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं? नहीं। पार्टनरशिप फर्म एक लीगल एंटिटी नहीं होती है, पार्टनरशिप फर्म कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर सकती। तो क्या पार्टनरशिप फर्म शेयर खरीद सकती है? नहीं खरीद सकती। तो क्या पार्टनरशिप फर्म किसी कंपनी की मेंबर बन सकती है? ऑफ कोर्स नहीं बन सकती, क्योंकि partnership firm is not competent to contract. Partnership firm is not a legal person. Since partnership is not a legal person, partnership firm अपने नाम पे शेयर नहीं खरीद सकती, यानी पार्टनरशिप फर्म मेंबर नहीं बन सकती किसी भी कंपनी की। लेकिन एक एक्सेप्शन दिया हुआ है, सेक्शन 8 में ही लिखा हुआ है कि एक पार्टनरशिप फर्म सेक्शन 8 की मेंबर बन सकती है, क्योंकि ये एक चैरिटी कंपनी है और चैरिटी के लिए always welcome, nobody is restricted. जिसको चैरिटी करना है आ जाओ, मेंबर बन जाओ, चैरिटी कंपनी का आप मेंबर बन सकते हो। Even a partnership firm can become a member of section 8 company. तो ये कुछ बेसिक बातें थी अबाउट सेक्शन 8 कंपनी। उसी चीज को फिर से फिर से लिखा हुआ है, ये उसी चीज जो अपन पढ़ चुके हैं उसी का टेबल बना दिया है, तो ये रिपीटेड है, इसको आप लोग रीड ले सकते हैं। Yes, with this we are done with one topic, that is section 8 company. Any doubt in section 8 company? No, okay. आगे बढ़ते हैं नए कंसेप्ट की तरफ, डॉर्मेंट कंपनी की तरफ। Dormant, oh dormant, dormant, yes, okay, ठीक है। So we are going to start with our next topic, that is dormant company और इनएक्टिव कंपनी। देखो, डॉर्मेंट कंपनी का कंसेप्ट समझाने से पहले मैं आपको कुछ बैकग्राउंड देना चाहती हूँ। अब बैकग्राउंड दूँ? हाँ मैडम दे दो। <laughs> ठीक है, तो मैं आपको कुछ बैकग्राउंड देना चाहती हूँ जिसको सुन के आपको डोरमेंट कंपनी का कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैं आपको चाहूँ तो ये डेफिनेशन मैं दो मिनट में रटवा सकती हूँ, but I don't favour that, I don't favour that. तो इसलिए मैं आपको बहुत डिटेल में बैकग्राउंड के साथ समझाना चाहती हूँ, जिससे आपको भले अभी दस मिनट एक्स्ट्रा लगेगा डोरमेंट कंपनी का कंसेप्ट समझने के लिए, बट वो आपको लाइफ टाइम बेनिफिट देगा, लाइफ टाइम। तो it's worth it, it's worth it. आप कभी जिंदगी में डोरमेंट कंपनी का कंसेप्ट में कंफ्यूजन नहीं होगे, because usually I have seen बाकी टीचर्स रटा देते हैं डोरमेंट कंपनी का कंसेप्ट क्योंकि उनको खुद समझ में नहीं आता है, तो बच्चों का भी कंसेप्ट क्लियर नहीं होता है, तो बच्चे यूजुअली ऐसे रहते हैं मैम डोरमेंट कंपनी समझ में नहीं आया, वो बता दो एक बार, ठीक है। तो इसलिए ध्यान से सुनना। आपको मैं एक बात बताऊँ, जियो कब आया, जियो कंपनी कब आई? 2016 में। 2016 में आपको पता है 2016 में तो जियो की सिम लॉन्च हुई। ये प्लानिंग जो चल रही थी जियो की, क्या वो 2016 में ही चालू हुई? नहीं सर, 2010-12 में ऑलरेडी चालू हो चुके, हो सकता है उससे भी पहले 2010 या 2012 approx that year Mukesh Ambani started planning to setup Jio. उसके दिमाग में आइडिया आ गया था, उसके दिमाग में वो जमीन लेना चालू कर दिया था, वो टावर्स बनाने के लिए फंड इकट्ठा करना चालू कर दिया था, मतलब बैकग्राउंड में उसका काम चालू था। जियो लॉन्च 2016 में हुआ ना, इसका मतलब ये क्या कि 2016 में ही मुकेश अंबानी के दिमाग में आइडिया आया, उसने सारा काम जो है जियो बनाने के लिए वो 2016 में ही किया। सालों से चल रहा था सर, 3-4 साल से मेहनत चल रही थी, 3-4 साल से चल रहा था, धीरे धीरे करके उसने जमीन परचेस किया, सब चीज़ डिसाइड किया कि कहाँ चालू करेंगे, कहाँ बेसिकली रहेगा, टावर कैसे लगवाएंगे, कितना फंड लगेगा, कितना पैसा लगेगा। तो एक बात बताओ, 2012 में आइडिया आया कि जियो बनाते हैं, टेलीकम्युनिकेशन कंपनी बनाते हैं और एक काम करते हैं, काम अभी चालू कर देते हैं, कंपनी का धंधा अभी चालू नहीं करेंगे, सिम बेचना चालू नहीं करेंगे 2016 से पहले, बट काम चालू कर देते हैं, बैकग्राउंड काम, जमीन वमीन ले लेते हैं, लैंड ले लेते हैं कंपनी के नाम पे, और ट्रेडमार्क रजिस्टर करा लेते हैं जियो नाम का। जियो आई जियो नाम आ गया था, अ, क्या बोलते हैं, मुकेश अंबानी के दिमाग में पहले ही, तो नाम, नाम भी तो ट्रेडमार्क रजिस्टर कराना पड़ेगा ना, ताकि कोई और यूज ना करे। हमें अपना ब्रांड नेम का ट्रेडमार्क लेना पड़ता है ना। अब नाइके का ट्रेडमार्क है तभी तो हजार नाइके नहीं है, एक ही नाइके है, क्योंकि कोई और नाइके वर्ड यूज नहीं कर सकता, तो हमें ट्रेडमार्क वगैरह लेना पड़ता है। तो चलो लैंड ले लेते हैं कंपनी के नाम पे, कंपनी का ट्रेडमार्क रजिस्टर करा देते हैं, कंपनी का काम चालू कर देते हैं बैकग्राउंड पे, बैकग्राउंड पे। तो 2012 में मान के चलो हमने Reliance telecommunication limited, Reliance Jio limited हमने क्या कर दी, कंपनी बना दी, हमने कंपनी बना दी। अब काम तो चालू नहीं किया, धंधा तो नहीं कर रहे हैं, धंधा तो 2016 में करेंगे, सिम बेचना तो चालू नहीं कर रहे हैं, धंधा तो नहीं कर रहे हैं। तो आपको पता है नॉर्मली अलाउड नहीं है। अगर आप कंपनी बना लिए हो, बट धंधा नहीं कर रहे हो, यानी कि आपने कंपनी बना ली है बट आप बिजनेस ही नहीं कर रहे हो। आपको पता है गवर्नमेंट को क्या लगता है? गवर्नमेंट को लगता है झोल चल रहा है, झोल। आपने कंपनी बनाई है, इसको ना हम शेल कंपनी बोलते हैं, शेल कंपनी। शेल यानी शेल कैसा होता है, बाहर से तो दिखता है शेल, अंदर से खोखला होता है ना, अंदर से खाली होता है ना, इसीलिए इन कंपनीज को ना शेल कंपनीज बोला जाता है। और डिफंक्ट कंपनी भी बोला जाता है। डिफंक्ट यानी कि आपने सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए कंपनी बनाई। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब समझते हो, ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करना, पैसे को हेरफेर करना। अब जैसे मेरे पास ब्लैक मनी आई, मैं डायरेक्टली उसको कंपनी में ट्रांसफर कर दूंगी तो अलग से दिखेगा ब्लैक मनी गई कंपनी में। मैं क्या करती हूँ, नंबर ऑफ कंपनीज बना बना के एक कंपनी से दूसरी कंपनी, दूसरी कंपनी से तीसरी कंपनी, तीसरी कंपनी से चौथी कंपनी, और घूम फिर के वो पैसा जब फाइनल मेन कंपनी में आता है ना तो ऐसा लगता है व्हाइट मनी है, वो व्हाइट मनी में कन्वर्ट हो जाता है। बट यहाँ पर क्या हो रहा है, मैं मिसयूज कर रही हूँ, नंबर ऑफ कंपनीज का यूज कर रही हूँ, धंधा करने के लिए नहीं, पैसों की हेरफेर करने के लिए, साइफनिंग ऑफ फंड्स करने के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए। तो ना बहुत सारी ऐसी डिफंक्ट कंपनीज बनने लगी थी, और कोलकाता में सबसे ज्यादा बनती थी ये, कोलकाता फेमस था पूरा ये डिफंक्ट कंपनीज के लिए, ठीक है। तो ऐसी डिफंक्ट कंपनीज बहुत बनने लग गई थी कि कंपनी बना रहे हो, धंधा नहीं कर रहे हो, ये क्या बात हुई, ये सब अलाउ नहीं करेंगे हम, ये सब अलाउ नहीं करेंगे। कंपनी बना रहे हो तो धंधा करो, कंपनी बना रहे हो तो धंधा करो, जेन्युइन भी है क्योंकि लोग फ्रॉड करने लग गए थे। तो यहाँ पर ये बेसिक कंसेप्ट था, आप कंपनी बना रहे हो तो धंधा करो, अगर आप खाली बैठे रहोगे, आप धंधा करोगे ही नहीं, तो गवर्नमेंट को लगेगा वो शेल कंपनी, और गवर्नमेंट क्या करेगी ना, उस कंपनी को स्ट्राइक ऑफ कर देगी। स्ट्राइक ऑफ यानी गवर्नमेंट बोलेगी पेंसिल बोल पेंसिल, तेरी कंपनी कैंसिल, यानी कि गवर्नमेंट ना इस कंपनी को बंद कर देगी, ऑर्डर दे देगी इस कंपनी को बंद करने का, और ये कंपनी फिर नहीं चल सकती। बट मैडम कुछ ऐसे जियो वाले जेन्युइन केसेस भी होते हैं जहां हम पैसों की हेरफेर करने के लिए हमने नहीं कंपनी बनाई है, माना अभी हम धंधा नहीं कर रहे हैं, हम फ्यूचर में करेंगे, हमने प्लानिंग चालू कर दी है, हमने जमीन वमीन लेना चालू कर दिया कंपनी के नाम पे, कंपनी के नाम पे पैसे इकट्ठे, लोन लेना, हमें कंपनी के नाम पे लोन लेना है, रिलायंस जियो के नाम पे लोन लेना है, हमने कंपनी के नाम पे लोन लेना चालू कर दिया, हमने कंपनी के नाम पे ट्रेडमार्क रजिस्टर कर लिया। तो कुछ ऐसे जेन्युइन सिचुएशन भी होते हैं जहां हमने कंपनी तो बना ली है, धंधा नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमने गलत काम करने के लिए कंपनी नहीं बनाई है, हम करेंगे फ्यूचर में करेंगे बिजनेस, अभी नहीं कर रहे हैं, अभी पहले से तैयारी चालू कर दी है। तो कई ऐसे जेन्युइन सिचुएशन भी होते हैं ना कि हाँ हाँ माना अभी हमारी कंपनी धंधा नहीं कर रही है, माना हमारी कंपनी इनएक्टिव है, लेकिन हमें धंधा करना है, हमने फ्यूचर में धंधा करने के लिए कंपनी बनाई है, हमने फ्यूचर में धंधा करने के लिए कंपनी बनाई है। तो आप ये बात गवर्नमेंट को समझा सकते हो, वो समझ जाएगी। तो आप ये गवर्नमेंट ये बात गवर्नमेंट को समझा सकते हो कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट सुनो मेरी बात, सुनो, मुकेश अंबानी गया 2012 में गवर्नमेंट के पास, बोला सुनो मेरी बात, देखो मैं कंपनी बना रहा हूँ, जमीन लेना है मेरे को, मेरा मेरे को धंधा चालू करना है, अगले चार साल में मेरा धंधा चालू हो जाएगा, अभी मैं धंधा नहीं कर रहा हूँ पर मेरे को कंपनी बनाना है, मेरे को ट्रेडमार्क लेना है, कंपनी के नाम पे तैयारियां चालू करनी है, जमीन वमीन लेना है, लोन वगैरह लेना है, पैसे अरेंज करना है, ये सारा चीज। धंधा अभी नहीं करूंगा, धंधा 2016 में चालू करूंगा। तो गवर्नमेंट समझेगी आपकी बात को, फिर गवर्नमेंट बोलेगी अच्छा अच्छा आपको कंपनी बनाना है, लेकिन अभी धंधा नहीं करोगे, फ्यूचर में धंधा करोगे, मतलब अभी एक दो साल के लिए आप इनएक्टिव रहोगे। इनएक्टिव यानी एक दो साल धंधा नहीं करोगे, मतलब इनएक्टिव रहोगे। तो आपने बोला हाँ, गवर्नमेंट बोली ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलो हम ना आपको बोल देते हैं, आपको एक सेपरेट स्टेटस दे देते हैं डॉर्मेंट कंपनी का। ये एक लीगल स्टेटस है डॉर्मेंट कंपनी, यानी आपने कंपनी बनाई है बट एट प्रेजेंट आप धंधा नहीं कर रहे हो, एट प्रेजेंट आप इनएक्टिव हो, बट हाँ आप धंधा करोगे, आप धंधा फ्यूचर में करोगे, that is dormant company. Government government क्या दे देती है, गवर्नमेंट आपको डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस दे देती है। ठीक है भाई, अगर तेरे को कंपनी बनानी है, तेरे को धंधा नहीं करना है, तू मेरे को बता ना, मेरे को बिना बताए छुपन छुपाए मत कर कुछ, तेरे को तू मेरे को बिना बताए छुपन छुपाए मत कर कुछ। अगर तेरे को कंपनी बनानी है बट तेरे को अभी धंधा नहीं करना है, तू मेरे को बता दे, तू मेरे को अप्लाई कर दे, तू मेरे को बता दे कि मैं अभी धंधा नहीं करूंगा, इतने साल के बाद धंधा करूंगा, मैं तेरे को डोरमेंट कंपनी का स्टेटस दे देता हूँ, चलेगा मेरे को चलेगा। फिर तू बढ़िया अपना कंपनी बना, कंपनी के नाम पे तेरे को जो करना है कर, बट धंधा मत करना। फिर अब तू डोरमेंट कंपनी बन गया है, तूने मेरे को ये बोल के डोरमेंट कंपनी का स्टेटस लिया कि तू धंधा नहीं करेगा, तेरे को जमीन खरीदना है तू खरीद, तेरे को सॉरी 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 तेरे को ट्रेडमार्क रजिस्टर करना है फॉर the timing तू कर ले, लेकिन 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 धंधा मत करना, धंधा मत स्टार्ट करना क्योंकि अभी तू डॉर्मेंट है। तेरे को जब धंधा चालू करना होगा ना तो तू वापिस आना मेरे पास। अभी मैं तेरे को डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस दे रहा है कि चल ठीक है तेरी कंपनी बन गई, बट तूने बोला कि तू धंधा नहीं करेगा, तो मैंने तेरे को डोरमेंट कंपनी का स्टेटस दे दिया। डोरमेंट कंपनी अब धंधा नहीं कर सकती, डोरमेंट कंपनी धंधा नहीं कर सकती। और अगर फ्यूचर में मान के चल दो साल बाद अब तू तैयार हो गया है, चार साल बाद तेरे को धंधा करना है, तू वापस आना मेरे पास। ये कौन बोल रहा है? गवर्नमेंट बोल रही है। गवर्नमेंट, मैं बोल रही हूँ कि तेरे को धंधा करना है, गवर्नमेंट बोल रही है तेरे को धंधा करना है दो चार साल के बाद, तो धंधा करने से पहले मेरे पास वापस आना, मेरे को बताना कि हाँ अब मेरे को वापस से इनएक्टिव से एक्टिव में कन्वर्ट होना है, मेरे को वापस से इनएक्टिव से एक्टिव में कन्वर्ट होना है, तो तू मेरे पास आना, मैं करूंगा तेरे को एक्टिव। तो मैं तेरा फिर डोरमेंट कंपनी का स्टेटस खत्म करके तेरे को वापस एक्टिव कंपनी का स्टेटस दे दूंगा। आपको क्या ये बेसिक कंसेप्ट समझ में आ रहा है डोरमेंट कंपनी का? डोरमेंट कंपनी इलीगल कंसेप्ट नहीं है, डोरमेंट कंपनी अलग होता है, शेल कंपनीज अलग होती है। लोग तो छुपन छुपाए कंपनी बना लेते हैं बट धंधा नहीं करते हैं, वो अलग होती है, ठीक है। डोरमेंट कंपनी मतलब देखो फाउंडेशन लेवल पे सच बता रही हूँ, इतना डिटेल में कोई नहीं समझा सकता, कोई नहीं समझाता है, कहीं आपको इतना डिटेल में एक्सप्लेनेशन नहीं मिलने वाला है, कोई यूट्यूब छान लो, कुछ भी कर लो, ठीक है। मैं समझा रही हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है कि अगर आप लोग को डिटेल में कोई चीज़ समझ में आए ना तो वो ज़्यादा ज़्यादा टाइम तक दिमाग में रहती है और फिर कंफ्यूजन नहीं होता है, समझ में आती है चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या क्या बोल रहा है आपको कि अगर आपको डोरमेंट कंपनी बनानी है तो आप बना लो, आपको कंपनी बनानी है बट अभी धंधा नहीं करना है, ठीक है, तो गवर्नमेंट से डोरमेंट का स्टेटस ले लो, यानी इनएक्टिव का स्टेटस ले लो। बाद में फ्यूचर में अगर आपको फिर से बिजनेस करना होगा तो वापस गवर्नमेंट को अप्लाई करके एक्टिव का स्टेटस ले लेना। अब आप मान के चलो आप बोल रहे हो कि हाँ अभी के लिए हमने डोरमेंट कंपनी बना ली है, हम फ्यूचर में धंधा करेंगे, हम फ्यूचर में धंधा करेंगे, ठीक है। हमने एक साल वेट किया, दो साल वेट किया, तीन साल वेट किया, चार साल वेट किया, पांच साल वेट किया। अगर आप पांच साल में भी धंधा चालू नहीं कर रहे हो तो अब कब करोगे?
पांच साल में भी धंधा चालू नहीं किया, अब कब करोगे, अब कब करोगे? अगर आप, आपको डॉर्मेंट स्टेटस दिया जाता है मैक्सिमम पांच साल के लिए, कि आज अगर आप डॉर्मेंट कंपनी बना रहे हो, आप बोल रहे हो मैं फ्यूचर में धंधा करूंगा, ठीक है, तो पांच साल के अंदर तो चालू कर ही लो। पांच साल से ज्यादा डॉर्मेंट स्टेटस नहीं मिलेगा आपको, नहीं तो फिर यही माना जाएगा कि आप धंधा करने के लिए बनाए ही नहीं हो, आप झूठ बोल रहे हो कि आप फ्यूचर में चालू करोगे, पांच साल हो गए अभी तक चालू नहीं किए। तो आपको जो डॉर्मेंट स्टेटस मिलता है ना, डॉर्मेंट का बेनिफिट जो मिलता है ना, वो मैक्सिमम पांच साल के लिए मिलता है। पांच साल के बाद अगर आप कुछ नहीं करते हो तो या तो आपको वापस से एक्टिव में कन्वर्ट होना पड़ता है, यानी अब आपको धंधा चालू करना ही पड़ेगा, या तो बंद हो जाओ, या तो बंद हो जाओ। पांच साल से ज्यादा आपको डॉर्मेंट कंपनी का बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपको मैक्सिमम पांच साल डॉर्मेंट कंपनी तक का स्टेटस मिलेगा। पांच साल के अंदर भी अगर आप अपना धंधा चालू नहीं करते हो तो कंपलसरीली या तो आपका, आपको अपना धंधा चालू करना पड़ेगा या तो बंद हो जाओ। अब और डॉर्म-, और डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस आप एंजॉय नहीं कर सकते। So this are some basic thing about dormant company. अब मैं आपको डेफिनेशन पढ़ाना चाहती हूँ डॉर्मेंट कंपनी की। अब देखो, डॉर्मेंट कंपनी यानी ऐसी कंपनी जो इनएक्टिव है। इनएक्टिव यानी कोई धंधा नहीं कर रही है, कोई मेजर ट्रांजैक्शंस नहीं हो रहे, कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं हो रहा है, कुछ परचेस सेल नहीं हो रहा है, तो डॉर्मेंट कंपनी को हम इनएक्टिव कंपनी भी बोलते हैं। ये कहाँ डिफाइंड है मैडम? ये डिफाइंड है सेक्शन 455 ऑफ comanies act में। क्या डिफाइंड है मैडम? सबसे पहला डेफिनेशन है कि common company, dormant company is a company which is formed to hold future project. हमें फ्यूचर में कोई प्रोजेक्ट होल्ड करना है, उसके लिए हमें अभी से कंपनी बना के रखनी है, बना सकते हो? हाँ। फ्यूचर में हमें कोई आईपीआर, आईपीआर यानी intellectual property rights, intellectual property rights में क्या क्या आ जाता है? कॉपीराइट आ जाता है, ट्रेडमार्क आ जाता है, पेटेंट आ जाता है, ठीक है, ये सारी चीजें आ जाती है। तो अगर आपने कोई कंपनी बनाई है टू होल्ड फ्यूचर प्रोजेक्ट, या फिर, या फिर for intellectual property rights, intellectual property rights के लिए कोई कंपनी बनाई है, या फिर कोई असेट होल्ड करने के लिए, कोई भी असेट होल्ड करने के लिए आपने प्रॉपर्टी बनाई, कंपनी बनाई है, तो आप बना सकते हो, बट, बट आपका कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं होना चाहिए in the last two years. पिछले दो साल में आपका कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है, तभी आप डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस ले सकते हो। सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन यानी कुछ भी ऐसा बड़ा ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है, सेल का, परचेस का, पैसे इधर उधर नहीं हुए हैं, मतलब तभी ना गवर्नमेंट ये मानेगी आप इनएक्टिव हो। अगर आपके कॉन्टिन्यूस ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं तो आप गवर्नमेंट को ऐसा कैसे बोल सकते हो कि मैं इनएक्टिव हूँ? आप गवर्नमेंट को ऐसा तभी बोल सकते हो कि मैं इनएक्टिव हूँ अगर आपका कोई ट्रांजेक्शन नहीं हो रहा है। तो अगर आपने कंपनी बना तो ली है, आप पिछले दो साल से आपने कंपनी बना ली है, दो साल हो गए हैं, कंपनी बना तो ली है बट पिछले दो साल से आपका कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है, आपने कंपनी बनाई है फ्यूचर में कोई प्रोजेक्ट होल्ड करने के लिए, असेट खरीदने के लिए या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स रजिस्टर कराने के लिए, ट्रेडमार्क कॉपीराइट पेटेंट रजिस्टर कराने के लिए, इस केस में आप जो है गवर्नमेंट को अप्लाई कर सकते हो कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट प्लीज मुझे डॉर्मेंट का स्टेटस दे दो, और गवर्नमेंट आपको फिर डॉर्मेंट का स्टेटस दे देती है। बेसिकली रजिस्ट्रार, आरओसी, आरओसी जानते हो क्या होता है? नहीं जानते होगे शायद, मैंने नहीं बताया है। आरओसी मतलब आप जानते हो, एक बात तो आपको पता होगी, क्या बात मैडम?
जैसे सेंट्रल लेवल पे कौन होता है? एमसीए। एमसीए यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। मैंने आपको वेबसाइट दिखाई थी फर्स्ट लेक्चर में, Companies Act के फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको वेबसाइट दिखाई थी एमसीए की, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, जिसकी मिनिस्टर कौन है? प्रेजेंट मिनिस्टर निर्मला सीतारमन। लेकिन ये तो सेंट्रल लेवल पे है ना, तो इसके बाद रीजनल लेवल पे आरडीज होते हैं, रीजनल डायरेक्टर, और स्टेट लेवल पे आरओसी होते हैं, जिसको हम बोलते हैं रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। कुछ नहीं, एमसी का छोटा भाई एमसी का बच्चा है, एमसी का बच्चा आरडी, आरडी का बच्चा आरओसी। ये सेंट्रल लेवल पे है, ये रीजनल लेवल पे है, नॉर्दर्न रीजन, साउदर्न रीजन, और ये वाला जो आरओसी है स्टेट लेवल पे है। तो हर स्टेट पे, हर स्टेट में एमसीए की बॉडी होती है जिसको हम बोलते हैं ROC, registrar of companies, ROC. तो अगर आपको डोरमेंट स्टेटस चाहिए ना तो आपको आरओसी को अप्लाई करना पड़ता है कि आरओसी, आरओसी देखो मैं पिछले दो साल से इनएक्टिव हूँ, पिछले दो साल से मैंने कोई ट्रांजेक्शन नहीं किया है, प्लीज मुझे डोरमेंट कंपनी का स्टेटस दे दो। तो आरओसी आपको डोरमेंट कंपनी का स्टेटस दे देगी अगर उसको सब सही लगेगा तो। तो डोरमेंट कंपनी यानी ऐसी कंपनी जो आपने बनाई है to hold future project, IPR और asset, but there is no significant accounting transaction in the last two years. अब what do you mean by significant accounting transaction? कोई भी अगर अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन होगा that is significant accounting transaction apart from this four. चार एक्टिविटीज ऐसे दी हुई है, चार ट्रांजैक्शन ऐसे दिए हुए हैं जो करना जरूरी होता है, even if you are not doing business, even if you are not doing धंधा, even if you are not doing business, then also ये चारों चीजें करना जरूरी होता है। इसीलिए ये चार चीजें सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन में नहीं आएंगी, इनको छोड़ के बाकी सारी चीजें सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन में आ जाएंगी। सबसे पहला क्या है? Payment of ROC fees. आप भले कंपनी नहीं चला रहे हो, धंधा नहीं चल रहा है, लेकिन फिर भी आरओसी को एनुअल रिटर्न तो फाइल करना पड़ेगा। कुछ डॉक्यूमेंट्स तो आरओसी को, आरओसी यानी अभी बताया मैंने, कुछ डॉक्यूमेंट्स तो आरओसी को फाइल करना पड़ेगा। हाँ जी करना पड़ेगा। तो कोई भी जब आपको डॉक्यूमेंट गवर्नमेंट को फाइल करना होता है ना, तो वो फ्री में नहीं, फुक्कट में नहीं एक्सेप्ट करते हैं, उसके लिए आपको पेमेंट करना होता है। तो वो पेमेंट कर रहे हो अगर आप, तो वो भी तो ट्रांजेक्शन है, बट वो तो जरूरी है, भले आप धंधा नहीं कर रहे हो तब भी। तो ये सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन में नहीं आएगा। दूसरा, payment under any other law. अगर किसी भी दूसरे लॉ को कंप्लाई करने के लिए आपको जबरदस्ती कोई पेमेंट करना पड़ रहा है तो वो पेमेंट सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन में नहीं आएगा। Payment for office and record, भले ही आप धंधा नहीं कर रहे हो, कहीं होता है ना धंधा नहीं होता, लेकिन फिर भी एक ऑफिस होता है, एक ऑफिस होता है जो आप मेंटेन करके रखते हो, रजिस्टर्ड ऑफिस तो होगा ना, एड्रेस तो होगा ना कंपनी का। भले आप धंधा नहीं कर रहे हो लेकिन आपने कंपनी रजिस्टर कराई है तो कोई ऑफिस तो होगा, वहां बिजली चल रहा होगा, पानी आ रहा होगा, एक प्यून रखा होगा आपने उस ऑफिस में बैठने के लिए। तो भले आप धंधा नहीं कर रहे हो, कोई छोटा सा ऑफिस तो होगा आपका, तो वो ऑफिस को मेंटेन करने के लिए आपको कोई पेमेंट देना पड़ रहा है, ये तो जरूरी है। तो ये भी नहीं आएगा सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन में। और शेयर्स अलॉट करना, शेयर्स अलॉट करना भी जरूरी है, नहीं तो कंपनी कैसे रहेगी बिना शेयर्स के। तो अगर आपकी शेयर कैपिटल वाली कंपनी है तो बिना शेयर के कैसे रहेगा, तो शेयर्स अलॉट करना ये भी जरूरी है। तो अगर आप ये चारों ट्रांजेक्शन करते हो तो ये चारों ट्रांजेक्शन ऐसे हैं जो जरूरी है, even if you are not doing business.
Even if you're not doing business. That is why this four transaction does not come under significant accounting transaction. But apart from this four transaction, all other transaction is considered as significant accounting transaction. So significant accounting transaction means any business transaction other than significant accounting transaction means any business transactions other than payment of ROC fees, payment under any other law, payment for office and record, allotment of shares. Are we clear with this? Yes. एक ये तरह की कंपनी आरओसी को अप्लाई कर सकती है for getting the status of dormant company. दूसरा, एक इनएक्टिव कंपनी भी आरओसी को अप्लाई कर सकती है for getting the status of dormant company. Now what do you mean by inactive company? तीन तरह की कंपनी को इनएक्टिव बोला जाता है। पहला, अगर आपको आपका कोई धंधा नहीं चल रहा है और आप ये बात प्रूफ कर सकते हो आरओसी को कि आरओसी आरओसी मेरा कोई धंधा नहीं चल रहा है, तो आरओसी आपको डोरमेंट का स्टेटस दे देगी। यानी फर्स्ट पॉइंट में क्या आ जाएगा? नो बिजनेस ऑपरेशन, यानी आपका कोई बिजनेस नहीं चल रहा है, आपका कोई बिजनेस ऑपरेशन नहीं चल रहा है, तो उस केस में आरओसी आपको क्या दे देगी? इनएक्टिव का स्टेटस दे देगी। दूसरा, आपके पिछले दो साल कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है, आपके पिछले दो साल में कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है, तो उस केस में आरओसी आपको डोरमेंट का स्टेटस दे देगी अगर आप अप्लाई करेंगे तो। तीसरा, आपने पिछले दो साल के सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट फाइल नहीं किए हैं, AOC 4 MGT 7। अब AOC 4 MGT 7 क्या होता है? देखो, बहुत डिटेल में आपको जानने की जरूरत नहीं है। AOC 4 ना फॉर्म का नाम है, फॉर्मेट का नाम है, फॉर्मेट का नाम है। इससे ना आप अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फाइल करते हैं, इस, इसमें आप अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फाइल करते हैं आरओसी को। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स यानी आपका बैलेंस शीट, आपका पीएल, आपका जो रिजल्ट होता है ना सालाना, वो आपको हर साल आरओसी को देना पड़ता है। हाँ जी, देना पड़ता है क्या? हाँ, हर कंपनी को सालाना अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आरओसी को सबमिट करने होते हैं। कौन से फॉर्म में? AOC 4 में। और एक डॉक्यूमेंट होता है एनुअल रिटर्न, जिसमें हम साल भर की डिटेल्स देते हैं पूरी। एक डॉक्यूमेंट होता है एनुअल रिटर्न, जिसमें हम पूरी साल भर की डिटेल्स किसको देते हैं? आरओसी को देते हैं। कौन से फॉर्मेट में? उस फॉर्मेट का नाम है MGT 7। ये दोनों डॉक्यूमेंट्स हमें सालाना सबमिट करना होता है आरओसी को। और अगर हमने लगातार दो साल से अगर AOC 4 MGT 7 file नहीं किया है, ये गंदा वाला सिचुएशन है ना, ये गंदा वाला सिचुएशन है, मतलब ये, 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 ये पांचों गंदे सिचुएशन नहीं है, अच्छे वाले सिचुएशन है जहां आप खुद खुद गवर्नमेंट को बता रहे हो कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट मैं धंधा नहीं कर रही हूँ, तो आप बच जाओगे। इन सारे सिचुएशन में आप खुद गवर्नमेंट को बता रहे हो कि गवर्नमेंट मैंने कंपनी तो बना ली है बट मैं धंधा नहीं कर रही हूँ, तो मेरे को प्लीज गवर्नमेंट का स्टेटस दे दो। तो इन सारे सिचुएशन में आप बच जाओगे क्योंकि आप खुद जाके बता रहे हो कि गवर्नमेंट मैं धंधा नहीं कर रही हूँ। इस वाले सिचुएशन में गवर्नमेंट खुद पकड़ेगी कि आप धंधा नहीं कर रहे हो, क्योंकि अगर आपने लगातार दो साल से, साल के जो सबसे दो इंपॉर्टेंट होते हैं जिसको हम लोग एनुअल फाइलिंग बोलते हैं, सीएस लोगों का ये मेन काम होता है हर साल हर कंपनी का एओसी फोर एमजीटी सेवन फाइल करने का। ये दो मेन डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो हर साल रिजल्ट्स आने के बाद फाइल किए जाते हैं गवर्नमेंट को। और अगर आपने लगातार दो साल से ये दोनों डॉक्यूमेंट फाइल नहीं किया है तो मतलब गवर्नमेंट को डाउट होगा कि कुछ तो गड़बड़ है, दया कुछ तो गड़बड़ है। तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है उस केस में? गवर्नमेंट खुद इंक्वायरी कर सकती है कि आपने दो साल से फॉर्म फाइल क्यों नहीं किया है, क्या आप धंधा नहीं कर रहे हैं, क्या आप इनएक्टिव हैं। उस केस में आपको पता है अगर गवर्नमेंट को खुद पता चला ना तो गवर्नमेंट आपको हो सकता है अगर आप सही हो तो डॉर्मेंट का स्टेटस दे दे, और ऐसा भी हो सकता है कि गवर्नमेंट आपको पनिश करने के लिए आपकी कंपनी बंद करवा दे, आपकी कंपनी स्ट्राइक ऑफ कर दे। तो ये थोड़ा नेगेटिव वाला सिचुएशन है क्योंकि यहाँ गवर्नमेंट खुद पकड़ रही है कि आप धंधा नहीं कर रहे हो। ये जो इनएक्टिव कंपनी है या फिर कोई कंपनी है जिसने फ्यूचर प्रोजेक्ट आईपीआर असेट होल्ड करने के लिए कंपनी बनाई है जिसका कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन नहीं है, ये सारी कंपनी जो है डोरमेंट कंपनी का स्टेटस ले सकती है गवर्नमेंट से। क्या अपने आप डोरमेंट कंपनी बन जाएंगे? नहीं, डोरमेंट कंपनी बनने के लिए आपको गवर्नमेंट से स्टेटस लेना पड़ता है। गवर्नमेंट मानेगी, गवर्नमेंट अलाउ करेगी, गवर्नमेंट आपको डोरमेंट कंपनी का स्टेटस देगी, तभी आप डोरमेंट कंपनी कहलाओगे। ठीक है, ये समझ में आया। अब यहाँ पर एक बात लिखे गए हैं, यहाँ पर एक बात लिख दी गई है कि जो आपको डोरमेंट कंपनी का स्टेटस मिलता है वो मैक्सिमम पाँच साल के लिए मिलता है। पाँच साल के बाद या तो आपको वापस से एक्टिव में कन्वर्ट होना पड़ेगा या तो आप, आप स्ट्राइक ऑफ हो जाओगे। स्ट्राइक ऑफ हो जाओगे यानी आपकी कंपनी बंद कर दी जाएगी। बात समझ में आई? हाँ मैडम समझ में आ गई। अब अगर इतना सारा समझ में आ गया तो एक बार डोरमेंट कंपनी का लैंग्वेज रीड ले लेते हैं। डोरमेंट कंपनी क्या होता है बेसिकली ना, मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया है, ये आपको एग्जीक्यूटिव में भी हेल्प करेगा, आपको एग्जीक्यूटिव में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। ठीक है, आ जाते हैं डोरमेंट कंपनी में। Where a company is formed and registered for future project, किस लिए आपने कंपनी बनाई है? For what? For future project और होल्ड एनी असेट और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। ये कौन सा पॉइंट है मैडम? ये वाला पॉइंट है कि आपने कोई कंपनी बनाई है फॉर फ्यूचर प्रोजेक्ट, आईपीआर और असेट। ठीक है, आपने कोई कंपनी बनाई है फॉर फ्यूचर प्रोजेक्ट और असेट और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, एंड एंड यानी तीनों के साथ एक और कंडीशन है कि आपने ये तीनों काम करने के लिए तो कंपनी बनाई है, साथ ही साथ आपके कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन नहीं है, प्लस यानी and, and you have no significant accounting transaction for last two year, तो आप डोरमेंट कंपनी का स्टेटस ले सकते हैं। या फिर एक इनएक्टिव कंपनी, एक इनएक्टिव कंपनी। अब इनएक्टिव कंपनी क्या होती है ये बाद में पढ़ेंगे। Inactive company may make an application to registrar, आप रजिस्ट्रार को एप्लीकेशन दे सकते हो for obtaining the status of dormant company. Dormant company का स्टेटस लेने के लिए आप जो है रजिस्ट्रार को एप्लीकेशन दे सकते हो अगर आपने कंपनी बनाई है फॉर फ्यूचर प्रोजेक्ट या फ्यूचर असेट्स या intellectual property and you are not having any significant accounting transaction since last two years.
और an inactive company may make an application to registrar for obtaining the status of dormant company. अब इनएक्टिव कंपनी क्या होती है ये भी मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। Inactive company means a company which is not carrying on any business और ऑपरेशन और has not made any significant accounting transaction. या तो उस कंपनी का कोई बिजनेस ऑपरेशन नहीं है, पहला पॉइंट, पहला पॉइंट उस कंपनी का कोई बिजनेस ऑपरेशन नहीं है। दूसरा पॉइंट, और उसकी कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन नहीं है लास्ट टू ईयर्स में, ये कौन सा है दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट, और, और यानी तीनों में से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल होगी तो चलेगा। और has not filed financial statement annual return, financial statement और एनुअल रिटर्न आपने फाइल नहीं किया है, सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट, आपने financial statement annual return file नहीं किया है ड्यूरिंग द लास्ट टू ईयर्स, ठीक है। इन, इन, इन तीनों सिचुएशन में आप क्या कहलाएंगे, इनएक्टिव कंपनी कहलाएंगे। अब what is S A T? S A T means any transaction other than payment of fees to registrar, payment of fees required under any other law, allotment of shares और payment for maintenance of office and record. ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इसी के साथ अपना डेफिनेशन ऑफ डोरमेंट कंपनी होता है complete. Are we clear with dormant company? Any doubt?
No ma'am.
Great. Last topic है आपका निधि कंपनी का। निधि कंपनी मैं आपको कंसेप्ट समझा देती हूँ। निधि कंपनी का आपको पता है बैंक और एनबीएफसी जो होती हैं वो क्या करती है, मेन धंधा क्या होता है इनका, मेन धंधा क्या होता है बैंक और एनबीएफसी, लोगों से डिपॉजिट लेना, अकाउंट खुलवा के उनसे डिपॉजिट लेते हैं और उनको लोन देना। आपका सेविंग्स अकाउंट है, आप एफडी बना रखे हो, आप एफडी बना रखे हो बैंक में, मतलब आपने अपने पैसे बैंक में डिपॉजिट कराए हैं, या फिर आप लोन लेते हो। बैंक या एनबीएफसी, एनबीएफसी यानी non banking finance company, main काम क्या होता है उनका, डिपॉजिट लेना और लोन देना। बट मैडम क्या बैंक जनरल पब्लिक से डील करती है? पूरी पब्लिक से डील करती है। दुनिया में कोई भी जाकर के बैंक के पास खाता खुलवा सकता है, बैंक के पास पैसा डिपॉजिट करवा सकता है या बैंक से लोन ले सकता है। तो ये बैंक का काम है, बैंक का काम है, समझ गए बैंक का काम। बैंक एनबीएफसी मेन काम क्या होता है बैंक, अदर काम तो सेकेंडरी होते हैं, मेन काम क्या होता है बैंक और एनबीएफसी का, डिपॉजिट लेना लोन देना, डिपॉजिट लेना लोन देना, ये मेन काम होता है एनबीएफसी का। बट बैंक और एनबीएफसी का, बट बैंक और एनबीएफसी पब्लिक से डील करते हैं, पब्लिक से डील करते हैं, जनरल जनता से डील करते हैं। आपको मैं एक बात बताऊं, एक होती है निधि कंपनी। अब यहाँ हम निधि लड़की की बात नहीं कर रहे हैं, ये कोई लड़की नहीं है निधि। निधि कंपनी एक ऐसी कंपनी है जो डिपॉजिट, पैसे डिपॉजिट लेने का काम करती है और लोन देने का काम करती है। हाय अल्लाह, तो ये तो बैंक के जैसी हो गई। हाँ जी, बैंक के जैसी हो गई, बैंक के जैसी हो गई, बैंक के जैसी हो गई। बट फर्क क्या होता है बैंक और निधि कंपनी में? बैंक जनरल पब्लिक में, जनरल जनता में किसी से भी डिपॉजिट ले सकती है, किसी को भी लोन दे सकती है, बट निधि कंपनी सिर्फ अपने मेंबर्स के म्यूचुअल बेनिफिट के लिए बनाई जाती है। जैसे मान के चलो ये 300 लोग हैं, 300 लोग हैं, छोटे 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 छोटे, मान के चलो 300 लोग हैं, अरे भाई 300 लोग हैं, छोटे छोटे 300 लोग हैं, छोटे छोटे मतलब बहुत रिच नहीं, poor people, poor people, middle class people, lower class people, these are small lower class middle class people, they are 300 people, they have made a company named Nidhi company. ये 300 लोग इसके मेंबर हैं। तो ये जो निधि कंपनी है ये डिपॉजिट लेने का काम करेगी, लोन देने का काम करेगी, बट समाज सेवा के लिए नहीं बनाई है ये निधि कंपनी। सिर्फ अपने इन मेंबर से ही डिपॉजिट लेगी और अपने मेंबर्स को ही लोन देगी। यानी ये जो निधि कंपनी है बैंक के जैसा सेम काम करती है, जो बैंक करती है वही ये करती है, डिपॉजिट लेना, लोन देना, खाता खोलना, सेविंग्स अकाउंट खोलना। बट ये जो निधि कंपनी है ना, ये सिर्फ और सिर्फ अपने मेंबर से ही डिपॉजिट ले सकती है और सिर्फ और सिर्फ अपने मेंबर को ही लोन दे सकती है। और इसीलिए आपको पता है, इसीलिए इसीलिए जैसे बैंक और एनबीएफसी, इसमें तो पूरी पब्लिक का इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है ना, पूरी जनरल पब्लिक का इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, इसीलिए इसको कौन रेगुलेट करता है? बैंक को बेसिकली आरबीआई रेगुलेट करती है। और इसका इसके लिए एक अलग से कानून बनाया गया है, आरबीआई एक्ट। ये दोनों आरबीआई एक्ट के दायरे के अंदर आते हैं। कौन? बैंक और एनबीएफसी दोनों आरबीआई एक्ट का पालन करना पड़ता है उनको। बैंक और एनबीएफसी को आरबीआई एक्ट का पालन करना होता है, लोग आरबीआई के दायरे के अंदर आते हैं। हालांकि एनबीएफसी कंपनी कंपनी है तो वो एमसीए के दायरे के अंदर भी आती है, बट उसको आरबीआई एक्ट का भी कंप्लायंस करना होता है। लेकिन अगर मैं निधि की बात करूं तो माना कि निधि डिपॉजिट लेने, लोन देने का काम करती है, जो बैंक करती है वैसा ही काम निधि करती है, बट क्योंकि निधि सिर्फ अपने मेंबर से डील करती है, जनरल जनता से डील नहीं करती है। ये 300 लोग अगर निधि के मेंबर है तो ये सिर्फ उन्हीं 300 मेंबर से डील करेगी, बाहर वालों से डील नहीं करेगी। इसीलिए पब्लिक इंटरेस्ट जुड़ा हुआ नहीं है। इसलिए जो निधि है ना, ये आरबीआई के द्वारा रेगुलेट नहीं होती है, ये आरबीआई के दायरे के अंदर नहीं आती है, ना ही इसको आरबीआई एक्ट का कंप्लायंस करना होता है, नहीं। तो ये निधि कंपनी कैसे चलती है मैडम? Companies Act के according, companies act and rules, companies act and rules. यानी कि ये जो निधि कंपनी है ये एमसीए के दायरे के अंदर आती है। एमसीए यानी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स हमारी जो है वही रेगुलेट करता है निधि कंपनी को, आरबीआई रेगुलेट नहीं करती है निधि कंपनी को। भले ही वो लोन लेने, लोन देने, डिपॉजिट लेने, लोन देने का काम करती है, फिर भी ये एक इकलौती ऐसी बैंकिंग या एनबीएफसी फाइनेंस कंपनी है जो आरबीआई के एक्ट के अंदर नहीं आती, जो आरबीआई से गवर्न नहीं होती बल्कि एमसीए से गवर्न होती है। और इसके बारे में लॉ कहाँ लिखा हुआ है? Companies Act में लिखा हुआ है, Companies Act और रूल्स में लिखा हुआ है जो निधि कंपनी को पालन करना होता है। तो बेसिकली मैं आपको बताऊं निधि कंपनी क्यों बनती है, छोटे लोगों के लिए बनती है। जो छोटे मोटे लोग होते हैं ना, छोटे मतलब हाइट में छोटे नहीं, मेरे जैसे नहीं, छोटे मतलब जो गरीब लोग होते हैं जिनके पास बहुत पैसा नहीं होता है, जिनके पास लाखों पैसे नहीं होते हैं बैंक के लिए, तो ये ऐसे छोटे मोटे लोग हैं जिनको लोन की जरूरत है, बैंक नहीं देती जल्दी से। बैंक आपकी क्रेडिट रेटिंग देख के आपको लोन देगी। छोटे मोटे लोग हैं, हाई नेटवर्थ वाले नहीं है, लो नेटवर्थ वाले हैं, मिडिल क्लास पीपल है, लोअर मिडिल क्लास पीपल है, तो उन लोगों को बैंक जल्दी से लोन नहीं देती है, क्योंकि बैंक को लगता है लोग मेरा लोन वापस नहीं कर पाएंगे। बैंक कुछ गिरवी लेती है, बैंक देखती है आपकी क्रेडिट रेटिंग कैसी है, उस अकॉर्डिंग आपको लोन मिलता है। आप बैंक में, अगर आप लोअर मिडिल क्लास हो, आप बैंक में लोन लेने जाओगे जल्दी से आपको नहीं मिलेगा लोन। तो ऐसी कंपनीज को लोन देने के लिए बनाई जाती है निधि कंपनी। ये जो निधि कंपनी होती है ना, मेंबर्स के म्यूचुअल बेनिफिट के लिए बनती है। अब जैसे 300 लोग अगर इस निधि के मेंबर हैं, तो निधि कंपनी क्या प्रमोट करती है, उनको बोलती है कि आप छोटी छोटी, ये जो छोटे लोग होते हैं ना, वो छोटी छोटी सेविंग करके बड़ा पैसा इकट्ठा कर लेते हैं। बूंद बूंद से घड़ा भरता है बोलते हैं ना। ये लोग एक बार में मान के चलो सौ रुपए रोजीना कमा रहे हैं, दो सौ रुपए रोजीना कमा रहे हैं, सौ रुपए रोजीना, दो सौ रुपए रोजीना, तो उनके पास ज्यादा सेविंग कहाँ से आएगी? महीने में मुश्किल से पाँच सौ हजार रुपए सेव कर पाते होंगे मुश्किल से। तो ये छोटा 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 पैसा सेव करते हैं और उसको डिपॉजिट करते हैं, और कई बार लोन की जरूरत पड़ती है तो लोन लेते हैं। तो इनके बेनिफिट के लिए निधि कंपनी बनाई गई कि ये जो ऐसे छोटे लोग हैं जो जिनको बैंक से लोन नहीं मिल पाता, जो बैंक में अपना पैसा डिपॉजिट नहीं कर पाते, निधि कंपनी बोलती है हम हम है ना, आप चिंता क्यों करते हो, हम है ना, आप हमारे पास खाता खुलवाओ, आप हमारे पास खाता खुलवाओ, बैंक में मत खुलवाओ, आप हमारे पास खाता खुलवाओ, आप हमारे पास खाता खुलवाओ, आप अपने भले दस रुपए हो, भले सौ रुपए हो, चलेगा, आप सौ रुपए से खाता खोल सकते हो, भले सौ रुपए हो, आप खाता खोलो हमारे यहाँ, आप सौ रुपए से खाता खोलो, आप, आप, आपका दस रुपए सेविंग हो रहा है, आप डिपॉजिट करो, छोटा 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 सेविंग हो रहा है, आप डिपॉजिट करो, हम आपके छोटे सेविंग्स को प्रमोट करेंगे, हम आपके अंदर सेविंग हैबिट लाएंगे, saving habit, saving, saving habit, और आपको जरूरत पड़ने पर आपको लोन भी देंगे। छोटे लोगों के बेनिफिट के लिए बनती है, म्यूचुअल मेंबर्स के म्यूचुअल बेनिफिट के लिए बनती है निधि कंपनी। अब लोन देता कौन है? बेसिकली मेंबर्स ही देते हैं, मेंबर्स के ही बीच में आपस में पैसा इकट्ठा होता है, फिर वो किसी एक जो सबसे जरूरतमंद इंसान होता है उसको दे दिया जाता है, दे दिया जाता है। तो इस तरह से निधि कंपनी काम करती है। जैसे कि आपने वो चिटफंड वाला देखा होगा ना कि सारे मेंबर से अपन ने सौ सौ रुपये इकट्ठा किया, तो अगर सौ मेंबर है, सबसे सौ सौ रुपये इकट्ठा किया तो कितना हो गया, दस हजार रुपये हो गया। अब वो पूरा का पूरा दस हजार किसी एक जन को दे दिया जाएगा जिसको सबसे ज्यादा पैसों की जरूरत है। इस तरह से करके निधि कंपनी काम करती है। जो मेंबर्स हैं वही आपस में पैसे इकट्ठा करते हैं और उन्हीं में से किसी को जिसको जरूरत होती है उसको पैसा मिल जाता है। तो इस तरह से काम करती है निधि कंपनी। बहुत डिटेल में आपको समझने की जरूरत नहीं है, इंटर में अपन बहुत डिटेल में पढ़ेंगे इसको, इंटर में निधि कंपनी के बारे में। अभी बस इतना समझ लो, ये जो कंपनी है ये मेंबर्स के म्यूचुअल बेनिफिट के लिए बनती है। सेम जैसे बैंक काम करती है ना, वैसे ही निधि कंपनी काम करती है। मेंबर से डिपॉजिट लेती है, मेंबर्स को लोन देती है और उनके में सेविंग हैबिट डेवलप करती है। सेविंग को हम थ्रिफ्ट की हैबिट भी बोलते हैं, कॉस्ट कटिंग करती है, उनका खर्चा कम करती है, उनके अंदर सेविंग की हैबिट डेवलप करती है निधि कंपनी सिर्फ। लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि बैंक जो है जनरल जनता से डील करती है, निधि कंपनी सिर्फ और सिर्फ अपने मेंबर से डील करती है, बस इतना डिफरेंस है।
बाकी पूरा सेम है, बाकी पूरा सेम है। आपको बताओ मैंने इतना डिटेल में समझा तो दिया, अ, क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली जब कोई टॉपिक पढ़ रहे हो तो उसका बेसिक मतलब पता होना चाहिए। आपके बुक में बस डेफिनेशन दी हुई है निधि कंपनी की कि निधि कंपनी क्या होती है, निधि, निधि कंपनी को म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि मैं आपको बता चुकी हूँ जितने मेंबर्स होते हैं वही आपस में पैसा इकट्ठा करते हैं और किसी एक जरूरतमंद को पैसा दे देते हैं। तो ये मेंबर्स के म्यूचुअल बेनिफिट के लिए बनाई गई है। Means a company with central government by declare Nidhi and mutual benefit. अरे बाप रे, इसमें तो डेफिनेशन भी नहीं दिया हुआ है प्रॉपर निधि कंपनी का। रुको मैं आपको डेफिनेशन लिखवाती हूँ। ठीक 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 ठीक। ये क्या हो गया? जस्ट अ सेकेंड ना। ओके, यस, ये वाली लाइन लिखो। कौन सी वाली लाइन लिखो? ये वाली लाइन लिखना ना, बस इतना लिखना जितना बताऊंगी। कितना लिखोगे? बस इतना, बस जो मैंने अभी येलो येलो हाईलाइट किया ना, येलो हाईलाइट किया, इसको स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में लिख लेना, मैं अभी समझा देती हूँ। निधि की, निधि की डेफिनेशन है ये, कम से कम डेफिनेशन पढ़ रहे हो तो अच्छे से पढ़ो। आपकी बुक, आपके आईसीआई ना गांजा फूक करके आपकी लॉ की बुक बनाई है, मैं बता रही हूँ। इस, इस वाले लाइन को हाईलाइट कर लो, निधि की डेफिनेशन है बस ये, ये जो मैंने हाईलाइट किया ना, ये निधि की डेफिनेशन है। बहुत डिटेल में आप लोग निधि रूल्स पढ़ेंगे इंटर में, अभी नहीं पढ़ाऊंगी मैं, आपके सिलेबस में नहीं है, बस डेफिनेशन पढ़ लो। निधि क्या है? निधि एक ऐसी कंपनी है which has been incorporated as Nidhi with the object, object क्या होता है निधि का? कल्टीवेटिंग यानी starting, cultivating the habit of thrift, thrift यानी cost cutting and savings among its member. निधि बनाई जाती है ताकि जो मेंबर्स हैं वो आपस में अपना पैसा सेव कर पाए। उसका मेन दो काम क्या होता है? पहला काम होता है receiving deposit from member, member से डिपॉजिट लेना। दूसरा लेंडिंग, लेंडिंग यानी लोन देना, lending to its member only for their mutual benefit, किस लिए? उनके म्यूचुअल बेनिफिट के लिए। एंड इसको सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स का कंप्लायंस करना पड़ता है। बात समझ में आई? ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। निधि क्या होती है? निधि एक ऐसी कंपनी होती है जिसको इनकॉर्पोरेट किया गया एज अ निधि। उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? पहला, to cultivate the habit of thrift, thrift यानी कॉस्ट कटिंग, थ्रिफ्ट यानी cost cutting and saving among, among its member, to cultivate the habit of saving, saving create करने के लिए। और मेन दो काम क्या होता है उसका? पहला होता है रिसीविंग डिपॉजिट फ्रॉम, दूसरा होता है lending to its members only, only यानी बाहर वालों से डील नहीं करते हम, सिर्फ मेंबर से डील करते हैं उनके म्यूचुअल बेनिफिट के लिए। और इसीलिए ये जो निधि कंपनीज है उनको कंपनीज रूल्स का कंप्लायंस करना पड़ता है। बस इतना ही पढ़ना, बाकी काट दो, बस इतना ही लिखना म्यूचुअल बेनिफिट तक। ये थी निधि की डेफिनेशन, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ये निधि का, निधि की डेफिनेशन है। ठीक है, हो गया। अभी आ जाओ, इसी के साथ अपना होता है निधि वाला टॉपिक कंप्लीट और अपना three types of companies complete हो गया है, Nidhi company, dormant company, section eight company. Any doubt till now? Any doubt?
No ma'am.
Okay, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। लास्ट टॉपिक आज जल्दी छोड़ दूंगी मैं, मैं क्योंकि मेरे को अभी पैकिंग वैकिंग एंड ऑल करना है, तो और आज भाई दूज भी है, तो जल्दी छोड़ दूंगी मैं। आ, अभी बस एक टॉपिक और कर लेते हैं, इनकॉर्पोरेशन वाला। अच्छा, आप लोग ब्रेकफास्ट करके आए हो ना? कोई ऐसा जिसने ब्रेकफास्ट नहीं किया है? अनुराग ने नहीं किया ब्रेकफास्ट?
No ma'am.
अरे यार ब्रेकफास्ट कर लेते ना, नौ बजे तक तो ब्रेकफास्ट हो जाता है यार। कितने बजे करते हो ब्रेकफास्ट?
मैम एक छोटा टॉपिक है, इसको कंप्लीट कर लेते हैं ना, फिर वाइंड अप कर देंगे।
भूख नहीं लगेगी आपको? छोटा टॉपिक नहीं है, बड़ा टॉपिक है, यहाँ तक है।
तो कल कंटिन्यू कर लेंगे।
कल तो नहीं, मैं ब्रेक दूँ, ब्रेक के बाद फिर आओगे या फिर आधा चैप्टर हो चुका।
स्टार्टिंग के स्टार्टिंग के दो पेज दो पेज हम लोग रीड लिख के रख लेंगे।
हाँ।
फिर कल से कल सीधा दो पेज में जो डाउट रहेंगे उसको क्लियर करके फिर आप आगे बढ़ जाए।
ठीक है, एक काम करते हैं, आज की क्लास यहीं ख़त्म करते हैं।